नमस्कार दोस्तों, मैं Ashish Pandey आप सबके लिए लाया हूं हिंदी का Practice Set. मेरे प्यारे भाइयों, मैं आपको बता दूं कि ये जो मैं हिंदी की Practice Set आप सबके लिए लेके आया हूं, ये छोटी मोटी परीक्षाओं यूपीपी से लेकर के यूपीपी, यूपीएसआई, लेखपाल, लेखपाल, इन सभी परीक्षाओं के साथ साथ यूपीपीसीएस के साथ साथ एमपीपीसीएस, अर्थात मैं अगर एक शब्दों में कहूं तो सभी आयोग की वैकेंसी सभी आयोग की परीक्षाओं के लिए भी बेहतर है, बहुत ही ज़रूरी है। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि यदि आप पूरी Practice Set मेरी कर लेते हैं, जितने क्वेश्चन मैं कराता हूं, तो कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आपके लिए नया होगा या इस Practice Set में नहीं होगा या मैं उसे बताया नहीं होऊंगा। तो आप लोग बड़े ही ध्यान से मेरे साथ पेपर और पेन लेकर के बैठिए और वीडियो जब मैं लाइव ये चला रहा हूं तो आप लोग इसे खूब अच्छे से देख देख के समझ समझ के, अगर कोई प्रॉब्लम आती है तुरंत कमेंट करिए, मैं आपके समस्या का समाधान तत्काल करूंगा। ठीक है मेरे भैया, चलिए शुरुआत करते हैं आज के Practice Set का। और आज के Practice Set का पहला आज के Practice Set का आज के Practice Set का पहला क्वेश्चन आपके सामने लाता हूं। ये है पहला क्वेश्चन, लिखा गया है हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन कौन से हैं। हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन कौन कौन से हैं, इस बात को आप सबको बतानी है। ऊष्म व्यंजन के बारे में आप लोग जानते होंगे कि चार व्यंजन ऐसे होते हैं जिन्हें ऊष्म व्यंजन कहा जाता है। चार व्यंजन ऐसे होते हैं जिन्हें हम लोग ऊष्म व्यंजन कहते हैं। ठीक है, आप लोग मुझे कमेंट करिए जल्दी जल्दी। हाँ, बहुत बच्चे कमेंट कर रहे हैं, देख रहा हूँ, बहुत अच्छा बेटा, शाबाश। कमेंट करिए, कमेंट करिए, कमेंट करिए, जल्दी बताइए कौन कौन होता है। कुछ लोग देखिए गलत भी, कुछ लोग तुक्का मार रहे हैं भाई। देखिए, देखिए देखा सब लोग ना बताइए, एक साथ जब बताएंगे तब मुझे समझ में आएगा कि आप लोग बढ़िया बता रहे हैं और आप लोगों को सभी को पता भी है। ठीक है, जल्दी से बताइए। शाबाश, बहुत सही। चलिए, तो उस व्यंजन हम लोग कहते हैं श, श, स और ह को। श, श, स और ह को हम लोग ऊष्म व्यंजन कहते हैं। ठीक है, चलिए अब देखिए अगला यहाँ से त थ द ध को अगर हम लोग देखें, ट ठ ड ढ को हम लोग देखें, च छ ज झ को अगर हम लोग देखें तो ये ऊष्म व्यंजन नहीं कराते। ये सभी व्यंजन जो आते हैं वो स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। किसके अंतर्गत आते हैं? स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। और यहाँ पर ये जो ढ लिखा गया है ये द्विगुणित व्यंजन है या उत्क्षिप्त व्यंजन है। ठीक है, चलिए आगे क्वेश्चन नंबर टू।
क्वेश्चन नंबर दो में लिखा गया है कि हिंदी के जिन वर्णों का उच्चारण करते समय केवल श्वास का प्रयोग किया जाए उन वर्णों को क्या कहते हैं। देखिए भैया, कह रहे हैं हिंदी के जिन वर्णों का उच्चारण करते समय केवल श्वास का प्रयोग किया जाए उन्हें क्या कहते हैं। तो देखिए विकल्प थोड़ा सा दूर है, इसमें विकल्प इसमें थोड़ा सा यहाँ पर है, उसे क्या कहेंगे भैया? अघोष, सघोष, अल्पप्राण, महाप्राण। क्या कहेंगे भैया? तो उसे हम लोग मेरे भैया अघोष कहते हैं। क्या कहते हैं? अघोष कहते हैं। ठीक है बेटा, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगर मैं कभी आप सबको बेटा कह दूं तो आप लोग बुरा ना माना करिए, ठीक है। <clears throat> य र ल व व्यंजनों को क्या कहते हैं? य र ल व व्यंजनों को क्या कहते हैं? ये उत्तर प्रदेश पीसीएस में पूछा गया है 2013 में। उत्तर प्रदेश पीसीएस में 2013 में यह प्रश्न पूछा गया है। जो लोग पीसीएस की परीक्षा देना चाहते हैं वो लोग भी इसे बड़े ध्यान से समझें। यूपीपी, यूपीएसआई, लेखपाल सभी लोग इसको बड़े ध्यान से पढ़ें, ठीक है भैया। देखिए प्रश्न में लिखा गया य र ल व व्यंजनों को कहते हैं। बहुत बच्चे देखिए बहुत अच्छा जवाब दे रहे हैं। इन्हें हम लोग अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। क्या कहते हैं? अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। स्पर्श व्यंजन आप सबको बताया, उष्ण व्यंजन आप पिछले क्वेश्चन में देखे। अंतस्थ व्यंजन की संख्या कितनी है? चार, य र ल व, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तीन। देखिए हम हर एक Practice Set में कोशिश करेंगे कि आपको सौ से अधिक क्वेश्चन कराए जाएं। जैसे वर्ण और वर्णमाला करा रहा हूं तो सौ क्वेश्चन अभी करा रहा हूं, उसके बाद और भी ढेर सारे क्वेश्चन मिलेंगे उन्हें भी कराऊंगा। याद रखिए कि मेरी गारंटी है कि आपको हिंदी में कोई फिर से और कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, मैं उसे पूरा कवर करा दूंगा आपका, ठीक है। जब तक लॉकडाउन चल रहा है, जब तक मैं फ्री हूं, तब तक आप सबकी पूरी Practice Set जितना भी हो पाएगा उतना अधिक से अधिक करा दूंगा और बहुत मजा आएगा आप सबका। बस आप सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो छोड़ के भागा ना करिए। आधा अधूरा कुछ बच्चे देखता हूँ दस पाँच मिनट देखते हैं भाग जाते हैं, तो भागने वाली हरकत छोड़ो यार। देखो सिलेक्शन लेना है तो डटे रहना पड़ेगा, भाग भाग के तो भगोड़े भागते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चार में देखिए क्या क्या है। निम्नलिखित में ओष्ठ ध्वनि है। ओष्ठ ध्वनि का मतलब होता है जो ओष्ठ से बोले जाते हैं। ओष्ठ से बोले जाने वाली ध्वनि है फ। फ, फ क्या है? ओष्ठ से बोले वाली। तो यहां से प वर्ग के जो आएंगे प, फ, ब, भ, म, प, फ, ब, भ, म, तो इन्हें जब आप बोलेंगे तो ये सब के सब ओष्ठ से बोले जाते हैं, ठीक है। क वर्ग जो है वो कंठ से बोला जाता है, च वर्ग जो है वो तालु से बोला जाएगा, ट वर्ग जो है वो मूर्धा से बोला जाएगा, त वर्ग जो है वो दंत से बोला जाएगा और प वर्ग जो है वो ओष्ठ से बोले जाएंगे। तो यहां पर फ जो दिख रहा है वो प वर्ग में आता है, इसका मतलब ओष्ठ से बोला जाने वाला ध्वनि क्या है? फ है।
प्रश्न संख्या पांच, प्रश्न संख्या पांच में लिखा गया है वॉवेल को, इसे वॉवेल नहीं पढ़ते वॉवल पढ़ते हैं, ठीक है। वॉवेल को हिंदी में कहते हैं, तो हिंदी में इसे स्वर कहते हैं, सभी बच्चे जानते होंगे इसे, ठीक है। अगला देखिए, ये जो हिंदी में स्वर कहते हैं, ये वाला जो क्वेश्चन आप देख रहे हो, ये क्वेश्चन बीएड 2002 में पूछा गया है, बीएड 2002 में पूछा गया। देखिए भैया, जो कुछ भी मैं यहाँ पे बता रहा हूँ गारंटी है, जा करके आप Practice Set मिला लेना, आपको मिलेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स में कहा गया है जिन शब्दों के अंत में अ आता है उन्हें क्या कहते हैं? जिन शब्दों के अंत में अ आता है उन्हें क्या कहते हैं? बोलिए भैया जल्दी जल्दी बताइए। जिन शब्दों के अंत में अ आता है उन्हें क्या कहते हैं? अनुस्वार कहते हैं, अयोगवाह कहते हैं, अंतस्थ कहते हैं या आकारांत कहते हैं? बिल्कुल सही है, आकारांत कहते हैं। जिस स्वर से कोई शब्द खत्म होता है उसी को उसी के रांत, रांत जोड़ दिया करिए, कारांत, तो ये आपका उस शब्द से, जैसे हमने लिखा कमला, क्या लिखा, या लिखा मैंने माला, क्या लिखा माला। अब इसमें आप देख रहे हैं माला जब बोल रहा हूं तो आ की मात्रा आ रहा है, तो आ की मात्रा आ रहा है तो इसे हम लोग कहेंगे आकारांत। क्या कहेंगे? आकारांत, ठीक है। अगर जैसे मैं लिखूं क म ल, क्या लिखूं? क म ल, ल, ल में अ आ रहा है, अगर अ आ रहा है तो इसे हम लोग कहेंगे अकारांत। क्या कहेंगे? अकारांत, ठीक है। ऐसे ही इकारांत उकारांत भी होता है, आप जान गए। Question number seven, question number seven में कह रहा है कौन स्वर नहीं है, स्वर कौन सा नहीं है? बताइए भैया जल्दी से बताइए कौन स्वर नहीं है। सबको देखने को मिल रहा है, स्वरों की संख्या हिंदी में ग्यारह है। यहां पर देखिए ब जो दिख रहा है आपको, ब, ब ये हमारा स्वर नहीं है, ये क्या है? व्यंजन है। व्यंजन में कौन सा व्यंजन है भैया? व्यंजन में यह स्पर्श व्यंजन, स्पर्श व्यंजन में किस वर्ग में आता है? तो आप कहेंगे प फ ब ब म, प वर्ग में आता है। कहां से बोला जाता है? आप कहेंगे ओष्ठ से बोला जाता है, ठीक है। आगे चलिए question number eight, question number eight देखिए बहुत जबरदस्त चीज बता रहा हूं। निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण घोष है? कौन सा वर्ण घोष है? तो देखिए भैया कौन सा वर्ण घोष है, जल्दी से बताइए कौन सा वर्ण घोष है। तो वर्ण कौन सा है आपका? The. The क्या है? घोष है। देखिए दो प्रकार के वर्ण होते हैं, अघोष, अघोष और सघोष। इसी सघोष को ही हम लोग घोष भी कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? घोष भी कहते हैं। अब आपको एक बहुत बड़ी बात मैं यहाँ पे बताते चलूं कि किसी भी वर्ग का, किसी भी वर्ग का पहला और दूसरा वर्ण, पहला और दूसरा वर्ण ये अघोष होता है। क्या होता है? अघोष होता है। और तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण जो होता है वो सघोष होता है। क्या होता है? सघोष होता है, या इसी को घोष कहते हैं। क्या कहते हैं? घोष कहते हैं। अब अगर इसे देखोगे तो ये वर्ण जो है ये ये त, थ, द, ध, न। तो ये देख रहे हैं पहला और दूसरा, ये तो क्या है? अघोष है, अल्प प्राण, ये अल्प प्राण है, ये महाप्राण है। और ये वाला जो तीसरा वाला है, ये चौथा वाला है, ये पांचवा वाला है, ये तीन के तीनों सघोष हैं। क्या है? तीन के तीनों सघोष हैं। और ये भी अल्प प्राण है, ये महाप्राण है और ये अल्प प्राण है। ठीक है, इसे नासिक के ध्वनियां भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये नासिका से बोले जाते हैं। तो विकल्प आपका कौन सा सही हुआ? सी वाला। ठीक है भैया। क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नौ देखिए, भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे कहते हैं? भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे कहते हैं? सभी बच्चों जल्दी से बताओ हमको, भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे कहते हैं? जल्दी जल्दी बताइए बच्चों, कमेंट करिए। देखिए मैं कुछ देर रुक रहा हूं ताकि आप सब कमेंट कर लीजिए, नहीं तो मैं जल्दी जल्दी कराते हुए आगे निकलूंगा। ठीक है, अगर आप सबके कमेंट कम हो जाएंगे तो मैं आपको टाइम नहीं दूंगा, मैं सीधा सीधा कराते हुए आगे निकल जाऊंगा। ठीक है, तो भाषा की जो सबसे छोटी इकाई होती है उसे हम लोग अक्षर कहते हैं या वर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। तो यहाँ पर कौन सा सही हुआ भैया? नौवां सही हुआ। क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस में करा वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णमाला किसे कहते हैं? देखिए क्वेश्चन नंबर दस, जल्दी जल्दी आंसर कीजिए। वर्णमाला किसे कहते हैं? जितने भी बच्चे हमें देख रहे हैं बहुत अच्छा लग रहा है कि आप सब लोग पढ़ने के मूड में हैं और जल्दी जल्दी आंसर कीजिए। देखिए कुछ बच्चे बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं, है ना। अच्छा, आप लोग ये मत सोचा करिए कि मैं आपका नाम नहीं बोल रहा हूं, ठीक है। आपका नाम भी बोल सकता हूं, परंतु यदि नाम बोलूंगा तो उसमें टाइम अधिक जाएगा, तो आप लोग उसके लिए परेशान ना हुआ करिए। सभी को मैं देख रहा हूं, ठीक है। और अपना काम केवल इस समय है पढ़ना और पढ़ाना, इसलिए मैं आपके नाम आपके कमेंट नहीं बोल रहा हूं। जो बच्चे अच्छा कर रहे हैं ठीक है, नहीं कर रहे हैं वो भी ठीक है, जो लोग देख रहे हैं शांति से वो भी ठीक है, और जो लोग आए देख के भाग गए वो भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि सफलता उसी को मिलेगी जो डटा रहेगा। मैं बार बार आपको कहता हूं, तो आप लगे रहो, आपको सफलता मिलेगी। देखो जब आप डाउनलोड कर लेते हो ना, तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं आप उसे पूरा देख नहीं पाते। लाइव देखोगे आपको ये रहेगा कि अरे यार भी निकल जाएगा, भी निकल जाएगा, निकल जाएगा। देखिए बहुत बच्चे ऐसा कह रहे हैं सर उनका नेटवर्क नहीं चलता, नहीं देख पा रहे हैं। तो मैं वीडियो कोशिश करूंगा कि अपलोड हो जाए, लेकिन बड़ी बड़ी वीडियो जो होती है अपलोड नहीं हो पाई, तो आप उसके लिए बुरा मत मानिएगा। ऐसा मत सोचिएगा कि मैं आपको वीडियो नहीं देना चाहता या मैं आपको पढ़ाना नहीं चाहता। भाई मेरी पूरी इच्छा है, इसीलिए तो मैं मेहनत कर रहा हूँ, नहीं तो मैं भी अपना कुछ ना पढ़ाई करता। तो ऐसा मैं नहीं कर रहा, मैं आप सबके लिए ही मेहनत कर रहा हूँ। तो आप सब इस वीडियो को पूरा देखा करिए और लाइव सेशन में ही देखा करिए, डाउनलोड डाउनलोड करने के चक्कर में ना पड़ा करिए, ठीक है। तो वर्णमाला किसे कहते हैं, जल्दी से आप लोग हमें बताएंगे क्या? शब्द समूह को कहते हैं, गलत बात है। जब शब्द, अभी तो वर्णमाला की बात हो रही है तो शब्द कहाँ से आ जाएंगे? शब्द गणना को कहते हैं, बात गलत हो गई।
व्यवस्थित वर्ण समूह और वर्ण समूह को। अब भैया वर्ण समूह अगर इकट्ठा कर देना बड़ी बात नहीं है, लेकिन उसे व्यवस्थित रूप से रखना बड़ी बात है। तो ये वाला विकल्प गलत हो गया, हमारा सही हुआ कौन सा विकल्प? डी। आप मुझे बताओ कि अगर व्यवस्थित ना होता, क के बाद ख, ख के बाद ग, ग के बाद घ, घ के बाद अंग, ऐसे आता है ना, तो क्या मैं इसे क लिख के, ग लिख के, अंग लिख के, ख लिख के, घ लिख के ऐसे भी तो लिख सकता था? नहीं, क्यों नहीं? क्योंकि ये व्यवस्थित क्रम होना चाहिए। अगर व्यवस्थित होगा तभी जाकर के इसका कुछ अर्थ निकल पाएगा, नहीं तो उसका कोई भी अर्थ निकलने वाला नहीं है। बोला करो मेरे साथ, जहां भी बैठे हो आप, जब मैं बोलूं कुछ तो आप मेरे साथ बोला करो, ठीक है। लिखा गया है निम्नलिखित में से कंठ ध्वनियां कौन सी है? कंठ ध्वनियां कौन सी हैं, अब आप सबको बताना है। देखिए क, च, ट, त, प, प वर्ग तक अगर पहुंचते हैं तो कंठ तालव्य मूर्धन्य दंतोष्ठ ध्वनि प्रवाह है। कंठ तालव्य मूर्धन्य, कंठ मतलब क वर्ग, तालव्य मतलब च वर्ग, मूर्धन्य मूर्धा मतलब होता है आपका ट वर्ग, दंत का मतलब होता है त वर्ग, और अगर हम लोग ओष्ठ की बात करें तो प वर्ग। तो कंठ की बात अगर हम लोग करें तो क वर्ग में आने वाले जो भी वर्ण होंगे उन्हें हम लोग कंठ से बोला जाता है। तो अगर आप लोग क वर्ग का देखें तो क वर्ग का विकल्प ए ही सही है, क और ख। तो यहां पर जो आपका विकल्प हो जाएगा वो विकल्प हो जाएगा क। अगला है निम्नलिखित में से उच्चारण स्थान के आधार पर मूर्ध व्यंजन क्या है? मूर्ध व्यंजन अगर आप बोलना चाहते हैं तो मूर्ध कहने का मतलब यह है कि मूर्धा से बोले जाने वाले वर्ण। और अभी हमने अभी एक क्वेश्चन के पहले आपसे बताया कि क वर्ग जो होता है वो कंठ से बोला जाता है, च वर्ग तालु से बोला जाता है और ट वर्ग जो है वो मूर्धा से बोला जाता है। तो अगर हम लोग देखें कि ट वर्ग में आने वाले वर्ण कौन कौन से हैं तो आप कहोगे कि सर ड और ढ क ट वर्ग में आने वाले वर्ण हैं, इसका मतलब इसका उच्चारण स्थान जो होगा वो मूर्ध होगा। मूर्ध होगा मतलब मूर्धा से बोला जाएगा, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ हम लोग बढ़ते हैं मेरे भैया। क्वेश्चन नंबर तेरह लिखा गया है, क्या लिखा गया है? निम्नलिखित में से अल्प प्राण वर्ण कौन से होते हैं? अल्प प्राण वर्ण कौन से होते हैं? याद रखिए कि अगर कोई भी वर्ण आप कोई भी वर्ग ले, ले रहे हैं, कोई भी वर्ग ले रहे हैं तो उस वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा जो होता है वो अल्प प्राण वर्ण होता है और दूसरा और चौथा जो है वह महाप्राण होता है। तो अगर इसमें हम लोग देखें तो यहां पर देखिए अल्प प्राण की बात की गई है, अल्प प्राण की बात की गई है और अल्प प्राण में अगर हम लोग देखें, जैसे हमने लिखा क, ख, ग, घ, ङ, तो ये अल्प प्राण है, ये अल्प प्राण है, ये अल्प प्राण है और आपको विकल्प में मिला बी, तो ये सभी क्या हैं? अल्प प्राण वर्ण हैं। तो तेरह का आपका विकल्प सही होगा बी वाला। आगे प्रश्न शुरू किया तो हमने देखा कि अगले प्रश्न चौदह नंबर प्रश्न में पूछा गया है कि निम्नलिखित शब्दों में से नवीन विकसित ध्वनियां कौन सी हैं? नवीन विकसित ध्वनियां कौन सी हैं? तो नवीन विकसित ध्वनियां वही हैं जो आगत हैं, जो क्या हैं? आगत हैं। तो यहां पर विकल्प सही होगा आपका ए वाला।
अगला प्रश्न संख्या पंद्रह की तरफ बढ़ें। प्रश्न पंद्रह में लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा घोष वर्ण है। फिर से वही बात हो गई, आपको इसके पहले मैं बता चुका हूं कि कौन सा घोष कौन सा घोष है। तो यहां पर विकल्प आपका सही करूंगा मैं एम म, म मतलब यहां पर घोष वर्ण जो है वो कौन है, म है। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ बढ़िए। क्वेश्चन नंबर सोलह में लिखा गया है निम्नलिखित में से एक वर्ण व्यंजन नहीं है। कौन सा व्यंजन नहीं है आप मुझे बताइए। तो आप देख रहे हैं र व्यंजन है, य व्यंजन है, ख व्यंजन है, कौन सा व्यंजन नहीं है? ए, उ। ठीक है, उ क्या है? स्वर है। अगला लिखा निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि ओष्ठ नहीं है। कौन सी ऐसी ध्वनि है जो ओष्ठ नहीं है, अर्थात जो प वर्ग में नहीं आएगा वो नहीं होगा। प फ ब भ म, तो यहां पर त जो है वो नहीं है, त दंत से बोला जाता है। विकल्प आपका सही होगा सत्रह का डी। ठीक है, मजा आ रहा है ना भैया? बोलिए, अच्छा लग रहा है आप सबको हिंदी की Practice Set में? जल्दी से मुझे एक बार थम्स अप करो सब लोग, सभी बच्चे एक बार थम्स अप करें जल्दी से, जल्दी से करिए, जल्दी से करिए। अनुराग जी, अंकित जी, सुधा, ठीक है, जल्दी जल्दी करो बेटा। रत्नेश पांडे, शाबाश, जल्दी करिए बेटा। <clears throat> चलिए प्रश्न संख्या अट्ठारह की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या अट्ठारह लिखा गया है हिंदी भाषा में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी मानी गई है। कुल हिंदी हिंदी वर्णमाला में कुल कितने वर्ण लिखे गए हैं? तो इसके लिए आपको मैं बार बार कह चुका हूं कि हिंदी में जो वर्णों की संख्या है वो बावन है, अंग्रेजी में वर्णों की संख्या जो है वो छब्बीस है। अर्थात जो हिंदी है वो अंग्रेजी की जस्ट क्या है, डबल है। ठीक है, तो हिंदी भाषा में मूलतः वर्णों की संख्या अगर आपसे कभी पूछी जाए तो आप कहेंगे कुल कितने वर्ण होते हैं, बावन वर्ण होते हैं। ठीक है सरकार, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। बावन वर्णों में इकतालीस आपके व्यंजन हैं और ग्यारह आपके स्वर हैं। इकतालीस और ग्यारह अगर आप जोड़ेंगे तो खुलेआम बावन आएगा। चलिए भैया, निम्न में से नासिक व्यंजन कौन सा है? नासिक व्यंजन बोले तो जो नाक से बल बोला जाता है, और नासिक व्यंजन वो सभी होंगे पंचम वर्ण को, अर्थात पंचम वर्ण जो होता है वो सब नासिक्य है। कौन सा? यहां पर लिख देता हूं, पंचम वर्ण, वर्ग का पंचम वर्ण, वर्ग का पंचम वर्ण अगर हम लोग देखें तो उस पंचम वर्ण को हम लोग क्या कहेंगे? नासिक्य ध्वनि कहेंगे। क्या कहेंगे? नासिक, अर्थात उनकी आवाज कहाँ से निकलेगी? नाक से निकलेगी। कहाँ से निकलेगी? नाक से निकलेगी। तो आप देखो श, ग, ज, ञ, ञ, यही य जो है वो नासिक्य व्यंजन है। ञ क्या है? नासिक्य व्यंजन है। तो विकल्प सही हुआ बी वाला।
बीस नंबर क्वेश्चन में आइए मेरे सरकार, लिखा है ए ऐ वर्ण क्या कहलाते हैं? नासिक्य कहलाते हैं, मूर्धन्य कहलाते हैं, ओष्ठ कहलाते हैं, कंठ तालव्य कहलाते हैं। जल्दी से विकल्प में हमको टिक लगाइए, देखता हूं। ये आरआरबी एग्जाम 2004 पहले रेलवे में पूछा जाता था, तो वहां पर रेलवे एग्जाम 2004 में यह प्रश्न पूछा गया है कि ए ऐ वर्ण क्या कहलाता है। ठीक है, जल्दी बताइए आप सब। बहुत अच्छा बच्चों, तो ए और ए जो है उसे हम लोग कंठ तालव्य कहते हैं। उसे हम लोग क्या कहते हैं? कंठ तालव्य कहते हैं। कंठ तालव्य क्यों कहते हैं? क्योंकि इसको बोलने के लिए कंठ और तालु दोनों की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है भैया, अगला क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 में करें निम्नलिखित में से किसे हिंदी की मानक वर्णमाला में स्थान नहीं दिया गया है? किसे मानक वर्णमाला में स्थान नहीं दिया गया है? तो मानक वर्णमाला में स्थान न दिया जाने वाला है श्री। क्या है? श्री। इसे मानक वर्णमाला में स्थान नहीं दिया गया है, इसे आप याद रखिएगा, बहुत अच्छे से आप याद रखिए इसे। बाईसवां क्वेश्चन नंबर बाईस, क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए क्या है, बीएड एंट्रेंस एग्जाम 2018 2008 में पूछा गया है। कह रहा है निम्नलिखित शब्दों में किस शब्द के द्वित्व व्यंजन हैं? किस शब्द के द्वित्व व्यंजन हैं? जल्दी जल्दी बताइए आप हमको, जल्दी बताइए। द्वित्व व्यंजन का मतलब होता है कि वही व्यंजन दो बार हो, एक बार फूल हो एक बार हाफ हो, उसे हम लोग द्वित्व व्यंजन कहते हैं। देखिए यहाँ पर नहीं है, इलाहाबाद में नहीं, उत्साह में त और स है जरूर, लेकिन सही स नहीं है। लेकिन यहाँ पर आप देखिए दिल्ली में एक ल आधा है और एक ल पूरा है, तो इसी प्रकार के एक्सप्रेशन को हम लोग क्या कहते हैं? द्वित्व व्यंजन कहते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेईस कह रहे हैं श श स ह कौन से व्यंजन कहलाते हैं? आपको क्वेश्चन नंबर एक में ही मैं बता चुका हूं कि इन्हें हम लोग क्या कहते हैं? उष्म व्यंजन कहते हैं, और इन्हीं को हम लोग उष्म संघर्षी व्यंजन भी कहते हैं, इन्हीं को हम लोग उष्म संघर्षी व्यंजन भी कहते हैं। ठीक है भैया, चलिए question number twenty four, question twenty four में लिखा है क्ष ध्वनि किस स्वर के अंतर्गत आती है? क्ष छत्रंगिया वाला क्ष ध्वनि, पहली बात तो ये एक संयुक्त व्यंजन है, याद रखिए छ एक संयुक्त व्यंजन है। और बातें आएंगी तो वहां पर और सभी चीजें मैं आपको बताता रहूंगा। ठीक, ये क्या है? संयुक्त व्यंजन है, छ संयुक्त व्यंजन है। कैसे कैसे मिलकर बनता है? क और श से मिलकर के ये बना हुआ है। इतनी बात सबको क्लियर हो गई। लेकिन कह रहा है छ ध्वनि जो है वो किस वर्ण के अंतर्गत, किस स्वर के अंतर्गत आता है? तो किस स्वर के अंतर्गत अगर आपसे पूछेगा तो इसे हम लोग कहेंगे क्या? संयुक्त वर्ण के अंतर्गत आता है। क्या किस स्वर के अंतर्गत आता है? गलत है, किस वर्ण के अंतर्गत आता है, ऐसा यहाँ पर होना चाहिए। तो ये किसके अंतर्गत है? संयुक्त वर्ण के अंतर्गत है।
आगे लिखा गया 25 नंबर, हिंदी शब्दकोश में छ का क्रम किस वर्ण के बाद आएगा? तो अगर आप देखेंगे तो इसकी अंग्रेजी होती है के एस एच ए, तो के के बाद क्या आता है? यस, तो इसका मतलब वो जो आएगा वो के के बाद आएगा, के के मतलब क के बाद आएगा, क्या आएगा? क के बाद आएगा। तो 25 का उत्तर हुआ आपका क्या भैया? ए वाला। चलिए आगे 26 नंबर क्वेश्चन। आज मैं आपको कम से कम 50 क्वेश्चन कराऊंगा। 50 क्वेश्चन कराने के बाद अगली वीडियो में फिर से 50-55 क्वेश्चन कराऊंगा और 100 के पार निकल जाएगा, ठीक है। मेरा मकसद है कि 100 से कम प्रश्न नहीं होने चाहिए, चाहे जो हो जाए। तो मैं आपको 100 प्रश्न तो कराऊंगा ही कराऊंगा, कम से कम। आगे लिखा गया है ज्ञ वर्ण किस वर्णों के संयोग से मिला है? इसे लोग ज्ञ पढ़ते हैं, इसे लोग ज्ञ पढ़ते हैं, ये ज्ञ नहीं ये ज्ञ है। तो ज और ञ के योग से मिलकर के ये बना है, ज और ञ के योग से। तो देखिए ज ञ यहाँ भी है और ज ञ यहाँ भी है, ये दोनों तो पहले ही कट गए, ए वाला बी वाला लड़ाई में है, बाकी दोनों तो पहले ही कट गए। अब आप देखो अगर ज पूरा ञ पूरा रहेगा, अगर ज पूरा और ञ पूरा रहेगा तो कोई किसी से मिलेंगे नहीं, लेकिन यदि इसमें मैं हलंत मार दूं तो ये ज इस ञ से मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमने हलंत मारा और इसके ञ से मिला दिया तो ये बना क्या? ज। क्या बना? ज बना। तो विकल्प आपका कौन सही कर दूं अब? 26 का बी। क्वेश्चन नंबर 27 में अगर हम लोग बात करें तो क्वेश्चन नंबर 27 बड़ा ही बेहतरीन क्वेश्चन है, बैंक एग्जाम 2002 में पूछा है, ठीक है। निम्नलिखित में से अघोष वर्ण कौन सा है? अब देखिए सघोष के बारे में बताया आपको, अघोष के बारे में बताया, तो पहला दूसरा अघोष है। अब आप देखो जरा कौन सा अघोष है यहाँ पर, देखिए सत्ताईस, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन में कौन सा अघोष वर्ण है? तो वर्गों की यहाँ पर बात नहीं है, यहाँ पर आपको समझना पड़ेगा। यहाँ पर ये जो स है, ये जो स है ये हमारा क्या है? एक अघोष वर्ण है, ठीक है। अगला प्रश्न आपके सामने, घ का उच्चारण स्थान क्या है? घ का उच्चारण स्थान क्या है? सब लोग जान गए, क ख ग घ अंग क से कंठ, तो क्या है? कंठ है। क्या है भैया? कंठ है, सही है ना। उनतीस नंबर क्वेश्चन में, उनतीस नंबर क्वेश्चन में आप सब आइए, निम्नलिखित में से संयुक्त व्यंजन कौन सा है? संयुक्त व्यंजन चार होते हैं, संयुक्त व्यंजन चार होते हैं, एक तो छ, एक तो त्र, एक तो ज्ञ और एक तो श्र, यही चार हैं संयुक्त। तो अब चारों में से देख लो कौन सा है, तो ये नहीं मिला, ये नहीं मिला, ये नहीं मिला, मिला तो क्या ज्ञ मिला, आपका विकल्प सही हो गया बी वाला, सही है ना। अगला क्वेश्चन नंबर तीस, करें निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत्य नहीं है? कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत नहीं है? तो दंत में आते हैं त थ द ध न, दंत में आते हैं त द न, ये ट, ट नहीं है, ट किससे बोला जाएगा? मूर्धा से, ठीक है, ट किससे बोला जाएगा? मूर्धा से बोला जाएगा। बोलिए भैया आगे चलें, आगे चलें भैया। ये क्वेश्चन टीजीटी का था, उत्तर प्रदेश टीजीटी, ठीक है। चलिए आइए अगला प्रश्न, कौन सा अचानक वर्ण है, अ, अमानक वर्ण है, कौन सा वर्ण है जो अब नहीं माना जाता? तो झ, इसे हम लोग झ कहते हैं। अब हमारे जीवन में ऐसा प्रयोग होता है, ठीक है, तो यहाँ पर इसे हम लोग क्या कहेंगे? झ कहेंगे। इकतीस का क्या सही हो गया आपका? सी वाला। बत्तीस नंबर क्वेश्चन, बत्तीस नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है चाचा? कह रहा है क्ष वर्ण किसके संयोग से बना? अभी बताया था किसके किसके संयोग से बना है, क और श के, क और श के संयोग से बना है। आगे क्वेश्चन नंबर तैंतीस, जल्दी जल्दी चलो, जल्दी जल्दी, आप सब एकदम रेडी रहा करो आंसर करने के लिए। क्या कहा है? हिंदी वर्णमाला के स्वरों की कुल संख्या कितनी? अभी कुछ देर पहले बताया था, जल्दी बताइए आप सब। कुल संख्या कितनी है? ग्यारह है। कुल संख्या कितनी है? ग्यारह है। Question number thirty four, question number thirty four में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्वर नहीं है? कौन सा स्वर नहीं है? अभी हम लोगों ने बात किया कि कौन सा स्वर नहीं है, तो देख रहे हैं अ भी स्वर है, ए भी स्वर है, ओ भी स्वर है, लेकिन जे क्या है? स्वर नहीं है। ज क्या है? स्वर आपका नहीं है, ठीक है भैया। चलिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस, थर्टी फाइव, क्वेश्चन नंबर पैंतीस, थर्टी फाइव देखिए भैया क्या करें, निम्नलिखित में से कौन सा ट वर्ग का नहीं है? ट वर्ग में ट ठ ड ढ ण आते हैं, ये भी है, ये भी है, ये भी है, लेकिन ये घ नहीं है। घ कहाँ का है? क वर्ग का है। घ कहाँ का है लल्ला? क वर्ग का है। तो पैंतीस का आपका विकल्प क्या सही होगा? बोलिए। पैंतीस का आपका सही होगा डी वाला, ट ठ ड ढ अ सब आते हैं, घ नहीं आता, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस हो गया। क्वेश्चन नंबर छत्तीस में चलिए भैया, क्वेश्चन नंबर छत्तीस जल्दी से बताइए, हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की कुल संख्या कितनी है? व्यंजनों की संख्या कितनी है? जल्दी से बताइए। वैसे होने को तो व्यंजनों की संख्या पूरी होती है इकतालीस है, लेकिन अगर मूल रूप से हम लोग देखें तो व्यंजनों की संख्या कितनी है? तैंतीस है। आगे क्वेश्चन नंबर अड़तीस, सैंतीस, क्वेश्चन नंबर सैंतीस में कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा पश्च स्वर है? पश्च स्वर कौन सा है? अब इसके बारे में आपको बताना है। तो पश्च स्वर कौन कौन से होते हैं, देखिए आपको याद करना पड़ेगा। यहाँ पर जो पश्च स्वर है ये हमारा यहाँ पर अ अ दिखा रहा है, ओ अ मध्य स्वर है, तो ये हमारा विकल्प होगा सही पश्च स्वर। निम्नलिखित में से कौन सा पश्च स्वर है? तो कौन सा पश्च स्वर है भैया? सैंतीस का ए, आपका अ क्या है? पश्च स्वर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, खड़ी पाई वाले व्यंजनों का संयुक्त रूप कैसे बनाया जाना चाहिए? खड़ी पाई वाले व्यंजनों का संयुक्त रूप कैसे बनाया जाना चाहिए? थर्टी एट वाला जल्दी बताइए भैया, जल्दी बताइए। तो इसमें होगा खड़ी चौपाई को हटाकर, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन लिखा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन क्या लिखा गया है जरा पढ़ लीजिए। विसर्ग से बना शब्द कौन सा है? विसर्ग से बना शब्द कौन सा है? बोलिए, विसर्ग से बना शब्द कौन सा है? आपको सीधा सीधा दिख रहा है निःस्पृह, निःस्पृह, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, इनमें से कौन सा वर्ण स्वर है? कौन सा स्वर है इसमें आपको पता लगा के बताना है। क तो नहीं है, ल तो नहीं है, ऋ और ऐ इसमें से कोई एक है। तो आप जान रहे हैं अ आ इ ई उ, उ ए ऐ, ऐ क्या है? ये स्वर है। क्या है भैया? स्वर है। तो इसका मतलब यह वर्ण हमारा स्वर है। निम्न में कौन सा वर्ण स्वर है? तो कौन सा है? ऐ। चालीस का ए हो गया, ठीक है। अगर आप सबका मन न लगता हो तो बोलिए, आज की Practice Set यहीं पे खत्म कर दूं, आज की Practice Set यहीं पे खत्म कर दूं अगर आप सबका मन न लगता हो तो, क्योंकि तब अगले दिन आपको थोड़ा सा क्वेश्चन ज़्यादा करना पड़ेगा, ठीक है। तो चालीस नंबर क्वेश्चन का सही क्या हुआ हमारे? ऐ। इनमें से कौन सा वर्ण स्वर है? तो आप क्या करेंगे यहाँ पर ऐ, ऐ वाला विकल्प लगा देंगे, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर forty two, forty one से हम लोग आगे करेंगे अगली वाली Practice Set में, ठीक है। आप सब हमको बताते रहिए कि क्या पढ़ने में मज़ा आ रहा है, समझ में आ रहा है, ताकि मैं वीडियोस और भी बनाता रहूं। और आप सबको अच्छा लग रहा है तो एक बार शेयर और लाइक जरूर कर दिया करिए, ताकि हमारा भी उत्साह बढ़े, हम आपके लिए वीडियो बनाएं, ठीक है। तो आज रखते हैं चालीस क्वेश्चन यहीं तक। आज हम आपके लिए यही चालीस क्वेश्चन रखते हैं। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, इसके आगे इकतालीस नंबर क्वेश्चन के आगे, इकतालीस नंबर क्वेश्चन के आगे, ठीक है भैया। चलिए आज की वीडियो यहीं तक समाप्त रखते हैं। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, गुड नाइट, टेक केयर। चलिए भाई नमस् चलिए भाई नमस्कार दोस्तों, फिर से मैं हाजिर हो गया आपके सामने वर्ण और वर्णमाला की उसके आगे से Practice Set लेकर के। अभी तक आपको जो हमने सिखाया था वो क्वेश्चन नंबर चालीस तक सिखा दिया था। क्वेश्चन नंबर चालीस तक आपको भी सिखा दिया था। चालीस नंबर क्वेश्चन के आगे अब हम सबका प्रोग्राम चालू होगा। आज मैं आपको एक सौ ग्यारह या एक सौ बारह क्वेश्चन कराने के बाद ही वीडियो को बंद करूंगा, क्लास को बंद करूंगा। आप सब अपना दिल थाम के बैठिए और पूरा क्वेश्चन जब तक न हो जाए आप सब हिलिएगा मत, ठीक है। कसम है आप सबको कोरोना की, अगर कोई हिला तो ये जान लीजिए ये अच्छा नहीं होगा, ठीक।
चलिए, मैं पूरी कोशिश से आप सबकी वीडियो भी अपलोड कर दे रहा हूं और आप सब इसे देखते भी रहिए और लोगों के पास शेयर भी करते रहिए। जितना अधिक आप शेयर करेंगे उतना अधिक मेरा मन बनेगा और मैं प्रसन्न होऊंगा और आपको और भी वीडियोस बना बना के देना चालू करूंगा। पहले हिंदी की पूरी वीडियो करा रहा हूं, हिंदी कराऊंगा, उसके बाद अगर मुझे टाइम मिलेगा तो मैं मैथ्स भी आप सबको कराऊंगा, ठीक है। आइए शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन। सब लोग जल्दी जुड़ जाइए, पहले जितने लोग जुड़ रहे हैं सब लोग जुड़ जाइए। देखिए बहुत सारे अच्छे अच्छे बच्चे जुड़े हैं, जैसे देखिए स्वाति दुबे जी जुड़ी थी कल, उपासना मिश्रा जी जुड़ी थी। ये लोग जो जुड़ी थी ये क्लास के बाद जुड़ी, और क्लास के बाद जुड़ने के बाद अगर आप कमेंट भी करते हैं तो उस कमेंट का क्या मतलब मैं किससे समझूंगा कि कौन से क्वेश्चन का कमेंट है, ठीक है सरकार। तो आप सब क्लास में ही जुड़िए तो मजा आएगा। अगर क्लास में जुड़ेंगे तब मैं आपको समझ पाऊंगा या आप अपना स्वयं का मूल्यांकन कर पाएंगे कि आप वाकई में हैं क्या। जैसे कुछ बच्चों ने इतना बेहतरीन किया है तो मैं एकदम गदगद हो गया हूं। बहुत अच्छे अच्छे बच्चे इसमें लगे हुए थे, बहुत अच्छा अच्छा कर रहे थे। मैं बहुत बच्चे हैं, नाम नहीं बता पा रहा हूं, तो बहुत अच्छा आप लोग कर रहे थे। बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सबको बच्चों कि आप जो भी परीक्षा आप दोगे हिंदी अगर उसमें पूछी जाएगी तो आपका सिलेक्शन पक्का होगा। दूसरी बात, जो भी बच्चे हमसे हिंदी पढ़ चुके हैं एक बार, वो लोग नोट्स पढ़ लें एक पहले, उसके बाद पढ़ें, ताकि आपको ये भी तो समझ में आए कि जो हमने आपको क्लास में सिखाया है वो क्या कुछ समझ में आ रहा है, परीक्षाओं में पूछा जाता है या मैं फालतू ही बता दिया हूं आपको। तो पक्का है वो सब चीजें आपके जीवन में पूछी जरूर जाएंगी, तो आप सब उसे एक बार उस नोट्स को पढ़ करके तब हमारे प्रैक्टिस सेशन में बैठिए, ठीक है ना। ये कुछ जानकारी थी जो मैंने आपको दिया, ठीक। आगे चलते हैं, क्वेश्चन करते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 41 आपके सामने हाजिर है, जल्दी से उत्तर देना चालू कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 41 में लिखा गया है निम्नलिखित में से अंतस्थ व्यंजन कौन सा है। मैं पिछले वाली क्लास में आपको शुरुआती क्लास में मैंने बताया था चार अंतस्थ व्यंजन होते हैं, जिनमें से कौन कौन से अंतस्थ व्यंजन है, जल्दी से आप सब मुझे बताइए, जल्दी से आप सब मुझे बताइए। अरे वाह शाबाश, बहुत अच्छा, बहुत अच्छे कर रहे हैं बहुत बच्चे, शाबाश। देखता हूं कितना ज्यादा आप सब कमेंट करते हैं। जैसे आप सब कमेंट करिए, एक बात याद रखिएगा कि कभी भी जो भी गलत कमेंट हुआ, सही कमेंट हुआ, उसे मिटाएंगे नहीं, आप रिमूव नहीं करेंगे। गलत है सही है जाने दीजिए, ताकि आप कभी वापस से जब ये वीडियो देखिए तो आपको ये तो समझ में आए कि हमने गलत किया था और आज इसे सुधारने का मौका मिल रहा है, क्योंकि आप अपनी गलती स्वयं ही सुधार सकते हो, कोई और नहीं सुधार सकता बेटा, याद रखिएगा। निंदक नियरे राखिए वाला अब मैटर गया, अब निंदक उंदक यहाँ मिलते नहीं है, ऐसे ऐसे निंदा कर देते हैं, पीठ पीछे बुराई कर देंगे, सामने तो अरे भैया आपसे बढ़िया कोई नहीं, ठीक है। तो अपनी खुद से ही सुधारिए। तो हमने कहा था अंतस्थ व्यंजन जो होता है वो चार होता है, अंतस्थ व्यंजन चार होता है, कौन होता है? य, र, ल और व। य, र, ल और व, ये चार अंतस्थ व्यंजन है। अब आप बताओ इसमें से कौन सा मिल रहा है, जल्दी से बताओ। यह मिल रहा है, क्या मिल रहा है? यह। तो इसका विकल्प क्या सही होगा? यह सही होगा। अरे वाह मेरे सरकार गजब, आप सब बहुत अच्छे हैं, मेरा दिल प्रसन्न हो गया, आफरीन। Question number 42, question number 42 में कह रहा है कि इनमें से ओ, इनमें से ओ का उच्चारण स्थल क्या है? अरे जल्दी से बताओ भैया, अभी पिछले वाले लेक्चर में बताया था।
ठीक है, जल्दी से बताओ बच्चों। वेरी गुड, अरे वाह यार वाह, क्या बात है यार, क्या दोस्त करते क्या हो आप, गजब। इनमें से ओ का उच्चारण स्थान लिखा है दंत है, मूर्धा है, दंत है, कंठोष्ठ है। ओ और औ, ओ और औ दो ऐसे वर्ण हैं जो कंठ और ओष्ठ से बोले जाते हैं, याद रख लेना। ओ और औ, ओ और औ, ये दोनों ऐसे वर्ण हैं, ऐसे वर्ण हैं जिनका उच्चारण स्थान कंठ और ओष्ठ होता है। मात्र दो ही ऐसे हैं जिनका उच्चारण स्थान कंठोष्ठ होता है। एकदम दिमाग में बैठा लो, एकदम दिमाग में बैठा लो, डायरेक्ट आंखों के रास्ते दिल में उतरने की जगह खोपड़ी में डालो। चलो भैया अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरालीस। बहुत मजा आ रहा है आज, और भी मजा आएगा, कल वाले से ज्यादा मजा इसमें आएगा। कुछ बच्चे तो कह रहे हैं सर सही बताएं तो सबसे ज्यादा मजा कल ही वाले क्लास में आता। अरे आज वाली क्लास में और मजा आएगा, टेंशन न लेते हैं, टेंशन न लेना भाई। चलो जल्दी जल्दी करो भाई, जल्दी जल्दी करो। च और छ का उच्चारण स्थान क्या है? कल बताया था कंठ तालव्य मूर्धन्य दंतोष्ठ ध्वनि प्रवाह। याद होगा जिसको वो तुरंत बता सकता है। जल्दी करो, जल्दी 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 जल्दी। अरे वाह, तो इसमें वही होगा जो थोड़ा सा मिट गया है। यहां पर देखो ये तालु लिखा था, किससे उच्चारण है? तालु से, तालु से, तालु, ठीक। तो इसका आपका क्या सही होगा? तालु सही होगा। ओके चलिए क्वेश्चन नंबर 44, बहुत सही, बहुत सही है। अरे वाह यार, लिखा गया क, क ग ज फ, ध्वनियां किसकी हैं? ध्वनियां किसकी हैं? जल्दी से बताइए, बताया हूं आप सबको, जल्दी जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी। हमने कहा था जिनके भी नीचे ये नुक्तक लगा होता है ये वो अरबी फारसी की ध्वनियां होती हैं। किसकी होती हैं? अरबी फारसी की ध्वनियां होती हैं, ठीक है। तो इसमें कौन सा सही होगा? अरबी और फारसी, अरबी और फारसी, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए क्वेश्चन नंबर 45, क्वेश्चन नंबर 45, वाह फिर से वही सेम क्वेश्चन आ गया, जल्दी से बताओ, जल्दी करो जल्दी। तो तालव्य से कौन आएगा? कंठ तालव्य, मतलब क च। तो च वर्ग की जितनी भी ध्वनियां हैं वो किससे आएंगी? तालव्य से। तो च छ ज झ क्या है? तालव्य ध्वनि है, ठीक है ना। चलिए भाई सी आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 46। वाह, लिखा है कौन वर्ण घोष नहीं है। आपको मैंने बताया था कौन सा घोष होता है, कौन सा घोष नहीं होता, अघोष होता है और घोष को ही क्या कहते हैं। तो इसमें से अब मैं डायरेक्ट बताऊंगा। मैंने ऐसे कहा था कि हर एक वर्ग का पहला और दूसरा घोष होता है, तीसरा चौथा पांचवा अघोष होता है। तो यहां पर कौन सा सही हो जाएगा? त वाला। कौन सही हो जाएगा 46 का? त वाला। चलिए क्वेश्चन नंबर 47, क्वेश्चन नंबर 47 में लिखा गया है किस शब्द में री स्वर नहीं है। कौन सा ऐसा शब्द है जिसमें री नहीं है? तो अरे खुलेआम दिख रहा है री किसमें नहीं है। कृष्ण कृपा में क्री री आया, कृष्ण में क्री री आया, दृष्टि में री आया, आज में री नहीं आया, तो यही डी हो जाएगा सही। ठीक है, समझ में आ रहा है ना। क्वेश्चन नंबर 48, जितना भी क्वेश्चन करा रहा हूं सभी अच्छी अच्छी परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चन है, किसी भी क्वेश्चन को मैंने सेट नहीं किया, याद रखिए। जैसे ये क्वेश्चन जो आपके सामने है ये भी बीएड एंट्रेंस एग्जाम 2012 में पूछा गया है। और अगर आपको ये लगे कि मैं ऐसे ही अंदाजा मार करके कुछ भी बता दे रहा हूं किसी एग्जाम में, तो और टीचर वाली स्टाइल में, तो भैया ऐसा नहीं है। आप क्वेश्चन पेपर उठाओ, क्वेश्चन मिलाओ, डायरेक्ट आपको पता चल जाएगा कि आया था या नहीं आया था। और नहीं आया, अगर मैंने झूठ बोला तो आप डायरेक्ट कमेंट करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब मत करो, डायरेक्ट डिसलाइक कर दो, ठीक है। पूरी गारंटी है, पूरा शर्त के साथ काम करता हूं मैं। लिखा गया किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है? किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। स्वर के बाद में आने वाली नासिक्य ध्वनियां, लिखा गया है स्वतंत्र रूप से उच्चरित ध्वनियां, स्वर के साथ आने वाली ध्वनियां, व्यंजन के बाद में आने वाली ध्वनियां। तो बताइए जल्दी से कौन सा सही हो जाएगा, बोलिए। तो स्वर के बाद में जो आने वाली ध्वनियां हैं उन्हीं को हम लोग क्या बोलते हैं? अनुस्वार बोलते हैं, अंग वाली, ठीक है। क्या बोलते हैं? अंग। ये वाले को हम अनुस्वार बोलते हैं, नासिक ध्वनि जो बोली जाती है, ठीक है। तो पहला वाला विकल्प सही है। क्वेश्चन नंबर उनचास, क्वेश्चन नंबर उनचास जो है ये भी अभी हमने कुछ देर पहले बताया था कि केवल ओ और ओ दो ही ऐसे वर्ण हैं जिनका उच्चारण स्थान दो दो उच्चारण स्थानों के हिसाब से होता है। जल्दी से आप सब बता दिए, यह परीक्षा यूपी टीजीटी परीक्षा में पूछा गया, यूपी टीजीटी 2010 की परीक्षा में पूछा गया मेरे दोस्तों, यूपी टीजीटी की परीक्षा 2010 में पूछा गया है। जल्दी से बता दीजिए आप सब, मजा आ जाए। तो हमने कहा था कि ऐसी ओ और ओ जो है इसे कंठ और ओष्ठ से बोला जाता है। कंठ तालव्य गलत है, मूर्धन्य गलत है, दंतोष्ठ गलत है। यहां पर सही क्या होगा? कंठोष्ठ। क्या होगा भैया? सही होगा कंठोष्ठ। क्लियर हुआ? क्वेश्चन नंबर पचास, हिंदी वर्णमाला में वर्ण है, हिंदी वर्णमाला में कुल वर्णों की संख्या अगर पूछी जाए तो बावन आप कहेंगे। कुल वर्णों की संख्या अगर आपसे पूछी जाए तो आप बावन कहेंगे। तो यहाँ पर बावन के सिवाय और कोई वर्ण नहीं है, तो यहाँ पर आपका विकल्प सही होगा कौन सा? पचास का बी, बावन। आगे बढ़ते हैं, जो क्वेश्चन सरल है उस पर मैं टाइम बहुत कम दूंगा। आप सब एकदम एक्साइटेड रहिए, धड़ाधड़ एकदम टाइप करने के लिए तैयार रहिए। अगर जल्दी जल्दी जो बच्चा टाइप कर गया वही समझ लीजिए पास होगा। आज आप अगर वही विजेता होगा, वही जीतेगा जिसके हाथों में ताकत तो होने के साथ साथ तीव्रता होगी। हमने आपको नारा दिया है, पूरा करूंगा, जल्दी करूंगा और सही सही करूंगा। तो ये तीनों चीजें तब आएंगी जब आप एकदम एक्टिव रहोगे। मुर्दा के तरीके लेटे रहोगे तो मजा नहीं आएगा। बैठो, उठ के बैठ के और पढ़ाई करो, बैठ के तब प्रैक्टिस सेट करो, देखो नहीं मजा आता है तो पूरा पैसा वापस, है ना। चलो, लिखा गया है स्वर ध्वनि के प्रकार हैं, स्वर ध्वनि के प्रकार हैं दीर्घ, प्लुत, ह्रस्व या तीनों। तो आप लोग जानते हैं, जल्दी से बताइए मुझे, जल्दी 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 कमेंट करिए, देखता हूं क्या। अरे यार ये भी कौन कर रहा है लड़का, जल्दी जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी करो। दीर्घ भी है, ह्रस्व भी है, प्लुत भी है, इसका मतलब विकल्प कौन सा सही होगा? डी वाला। विकल्प कौन सा सही होगा? डी वाला। अरे वाह मेरे सरकार। चलिए क्वेश्चन नंबर बावन, क्वेश्चन नंबर बावन में लिखा गया है आधुनिक व्याकरण की दृष्टि से ब वर्ण का वैशिष्ट्य है। अब देखिए इसमें बहुत सारी चीजें आपको ध्यान रखना पड़ेगा। आधुनिक व्याकरण की दृष्टि से ब वर्ण का वैशिष्ट्य वैशिष्ट्य है। तो ऐसे प्रश्न जब भी आपको मिले तो पहले ये क्लियर करो कि आप ब के बारे में कितनी चीजें जानते हो। तो ब के बारे में आप कितनी चीजें जानते हो, पहले अघोष सघोष से शुरू करो। अघोष सघोष से शुरू करोगे तो विकल्प खत्म होते चले जाएंगे, और यदि विकल्प खत्म होते चले जाएंगे तो आपका प्रश्न सरल होता चला जाएगा। तो आपको अगर ब देखेंगे तो प फ ब तीसरे में आ रहा है, तीसरे में आ रहा है, इसका मतलब ये जो होगा ये घोष होगा। क्या होगा? घोष होगा, सघोष होगा। इसका मतलब ये ए वाला ऑप्शन से गया और यहां पर देखिए अघोष सी वाला ऑप्शन से गया। अब लड़ाई किसकी है? या तो बी सही होगा या तो क्या सही होगा, बी सही होगा या तो क्या सही होगा, आपका डी सही होगा। अब देखो अगर हम लोग देखें तो प फ ब अगर आप बोलोगे तो ओष्ठ वर्ण है, दोनों ओठ काम करते हैं, तो डी वाला भी सही हो रहा है, बी वाला भी सही हो रहा है, डी वाला भी सही हो रहा है और ये भी सही हो रहा है। स्पर्श व्यंजन ये भी है, स्पर्श व्यंजन यहां भी है। अब देखो यहां से लड़ाई, अब यहीं से हमारा काम बन सकता है। यहां पर लिखा है अल्प प्राण और यहां पे लिखा है महाप्राण। तो हमने कहा था पहला अल्प प्राण, दूसरा महाप्राण, तीसरा अल्प प्राण। इसका मतलब हमारा विकल्प कौन सही हो गया? बी वाला। कौन सा सही हो गया बाबूजी? बी वाला। तो ये हमारा डी वाला क्वेश्चन हो गया रॉन्ग। ऐसे किया करिए आप सब, ठीक है। दो तीन आप करोगे आपको आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 53, निम्न में अर्धस्वर कहलाता है, तो हिंदी में दो अर्धस्वर भी होते हैं जिन्हें सेमी वॉवल के नाम से जाना जाता है। जल्दी जल्दी देखिए, जल्दी जल्दी देखिए, फिर आपको बताऊं। जल्दी जल्दी कमेंट करिए जरा, देखता हूं कितने लोग बता देते हैं। <clears throat> जल्दी जल्दी करिए। तो विकल्प आपका सही होगा ए वाला, य और व, य और व ये दोनों अर्धस्वर होते हैं। य और व दोनों क्या होते हैं? अर्धस्वर होते हैं। ठीक है भैया, चलिए 54, महाप्राण ध्वनियां व्यंजन वर्ण वर्ग में किससे संबंधित हैं? महाप्राण ध्वनियां देखिए, पहला अल्प प्राण, दूसरा महाप्राण, तीसरा अल्प प्राण, चौथा महाप्राण। अब देखिए बताइए किससे किससे होंगी? दूसरा और चौथा से। तो विकल्प कौन सा सही मारेंगे आप? सी वाला। अरे वाह मेरे भाई वाह, जियोर वीर जियोर वीर। आइए क्वेश्चन नंबर 55 लिखा है, भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई है। भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई है ध्वनि, पद, शब्द, वाक्य। क्या है? जल्दी से बताओ भैया, जल्दी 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 जल्दी। जो लड़का बता देगा मजा आ जाएगा। हमने कहा था भाषा को उत्पन्न करने के लिए सबसे पहले आपको क्या निकालनी पड़ेगी? धुन निकालनी पड़ेगी। क्या निकालनी पड़ेगी? धुन, और इसी को हम लोग कहते हैं ध्वनि। तो सबसे लघुत्तम इकाई क्या होगी? ध्वनि होगी। सबसे लघुत्तम इकाई क्या होगी? ध्वनि होगी। किसकी होगी? भाषा की होगी। ठीक है, 56, क्वेश्चन नंबर 56 लिखा गया है, इनमें से कौन व्यंजन अल्प प्राण है? फिर वही बात, अब इसको मैं बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, मैं डायरेक्ट आंसर बताऊंगा कि अल्प प्राण कौन सा है, च है। ठीक, क्यों है आप लोग जानते हैं, इसीलिए नहीं बताया। इनमें से कौन सा वर्ण स्पर्श व्यंजन नहीं है? स्पर्श व्यंजन वही नहीं होगा जो क से लेकर के म तक के बीच में नहीं आएगा। क ख ग घ ङ स्पर्श व्यंजन, च छ ज ञ स्पर्श व्यंजन, ट ठ ड ण ण स्पर्श व्यंजन, त थ द ध न स्पर्श व्यंजन, प फ ब भ म स्पर्श व्यंजन। लेकिन इसके बाद से जो आना चालू होगा वो स्पर्श व्यंजन नहीं होगा। तो क वाला स्पर्श व्यंजन नहीं है, ट नहीं है, च नहीं है, तो बचा क्या? य। यही है आपका अंतस्थ व्यंजन। ठीक है, सत्तावन के बाद अट्ठावन नंबर क्वेश्चन। अट्ठावन नंबर क्वेश्चन में क्या लिखा गया? निम्नलिखित में कंठ ध्वनियां कौन सी है? कंठ से कौन बोला जाएगा? कंठ को, तो क्या होगा? अट्ठावन का ए वाला। ठीक है भैया, चलो भाई आन दो उनसठ नंबर क्वेश्चन में आन दो भाई। लिखा गया है वर्णमाला किसे कहेंगे? वर्णमाला किसे कहेंगे?
शब्द समूह को, वर्णों के संकलन को, शब्द गणना को, वर्णों के व्यवस्थित समूह को। मैंने ये प्रश्न आपको पिछले वाले में भी आया था, तो पिछले वाले में भी मैंने ये प्रश्न आपको कराया था और इसमें बहुत बच्चे सही आंसर दिए थे। यूपी टीजीटी 2009 का ये क्वेश्चन है। देखिए कुछ कुछ ऐसा हुआ है कि जो क्वेश्चन दो बार तीन बार हो गए हैं, कोई कोई क्वेश्चन ऐसे होंगे जो रिपीट कर दिए होंगे। तो क्या है कि जब वो बार बार मिला था तो मैंने उसे ही लिख दिया, उसे ध्यान नहीं दिया, ठीक। तो आप लोग भी बार बार करेंगे, कोई नुकसान तो होगा नहीं कि तकलीफ हो जाएगी, गैस बन जाएगी, ऐसा कुछ है नहीं, कुछ नहीं होगा, एकदम फ्री रहो। तो इसका विकल्प सही होगा हमारा डी वाला। विकल्प क्या सही होगा? डी वाला। समझ में आया? आन दो भैया। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, हिंदी की श ध्वनि है, श ध्वनि है, आपको बताया था, पहला क्वेश्चन ही शायद कल की Practice Set करा रहा था, तो कल की Practice Set का पहला ही क्वेश्चन था श श स ह क्या है या तालव्य ध्वनियां क्या है। तो यहां पर आपको जो श है वो कौन सी ध्वनि है, तो आप लोग मुझे खुलेआम बता सकते हैं कि तालव्य ध्वनि है। तो बेटा विकल्प सही कौन होगा? बी वाला। विकल्प कौन सा सही होगा? बी वाला। साठ क्वेश्चन का बी सही हो गया। आगे बढ़ो भैया, आगे बढ़ो, आन दियो आन दियो। इकसठ नंबर क्वेश्चन, कौन वर्ण ओष्ठ नहीं है? मतलब ओष्ठ से कौन वर्ण ऐसा है जो नहीं बोला जाता? तो प फ ब भ म ये तो तीनों ओष्ठ से हैं, तो ये सब तो गए। अब उ और आ यही दो में एक बचता है कि या तो उ हो या तो आ हो। अब तो दो विकल्प है, अब तो आप सब बता ही सकते हैं। तो आप जानते हैं उ जैसे बोलेंगे तुरंत होंठ आपका एकदम गोला हो जाएगा। आजकल लड़कियां जैसे चोंच बना बना के फोटो खींचती हैं, आप जानते ही हैं, वो ओष्ठ पर खींचती हैं। तो ये तीनों हो गया गलत, तो भैया सही क्या होगा? आ। ठीक है, जहां भी आप बैठे हो मेरे साथ आप बोला करो, एनर्जी आएगी आपको, ऊर्जावान आप रहेंगे। और नहीं तो ऐसे ही वीडियो देखते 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 सो जाएंगे, होगा कुछ नहीं। ठीक, बाद में वीडियो देखोगे मजा कम आएगा। ऐसे बहुत सारे बच्चे देख रहे हैं, जो भी अट्ठारह बीस बच्चे देख रहे हैं। और मैंने आपसे कहा था कि अधिक से अधिक बच्चों को जोड़ो, आप अधिक से अधिक बच्चों को जोड़ नहीं रहे हो, मेरी मेहनत को आप समझ नहीं रहे हो। भाई साहब इतनी गर्मी है, दोपहरिया में बैठ के पढ़ा रहा हूं आपको, नेटवर्क की भी व्यवस्था बहुत अच्छी नहीं होती है, तो आप सब इसे थोड़ा हमारी मेहनत को भी समझें और शेयर करें लोगों के बीच में। अधिक से अधिक जुड़ेंगे बहुत मजा आएगा। बहुत अच्छी अच्छी चीजें आपको बताने के लिए मैंने इकट्ठा की हुई है। ठीक है, चलिए, अल्प प्राण ध्वनियों का समूह है। अल्प प्राण ध्वनियों का क्या समूह है? तो अल्प प्राण ध्वनियां वन थ्री फाइव होती हैं। अब मिला लो वन थ्री फाइव क्या, क ख दूसरा आ गया गलत, त थ गलत, ट ठ गलत, च ज यही सही है। ठीक है, 62 सही हो गया। 63 में आइए, क्वेश्चन नंबर 63, वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता। वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता, बताइए वर्ण का शब्द का अर्थ क्या नहीं है? तो आप लोग जानते हैं वर्ण का अर्थ क्या है। जैसे आप लोग कहते हो कि क्या वर्ण है, वाह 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 क्या वर्ण है, और आप कहते हो अच्छे वर्ण की लड़की चाहिए, अच्छे वर्ण का लड़का चाहिए, तो वर्ण मतलब एक तो पहली बात आप समझो, वर्ण का मतलब आपका रंग भी होता है, वर्ण का मतलब रंग भी होता है। जैसे आपको कहा जाए भगवान श्री कृष्ण किस वर्ण के थे, तो आप कहोगे श्याम वर्ण के थे। श्याम उनका क्या है, रंग है। अगर मैं पूछूं कि आप किस वर्ण से हैं, जैसे वर्ण मतलब सावर्ण गोत्र, ये सब अगर आप लोग जानते होंगे, ब्राह्मण वर्ण, क्षत्रिय वर्ण, वैश्य वर्ण, शूद्र वर्ण, ऐसे ये वर्ण होते हैं, तो ये जातियां भी होती हैं। और वर्ण मतलब अक्षर तो होता ही होता है, तो बच क्या गया, आकाश। आकाश का अर्थ वर्ण नहीं होता या वर्ण का अर्थ आकाश नहीं होता। आइए क्वेश्चन नंबर चौसठ लिखा गया है कौन वर्ण घोष नहीं है। अब बार बार इसके बारे में चर्चा तो नहीं करनी पड़ेगी हमको। घोष वर्ण के बारे में आप लोग जानते हैं, र, त, स, ड, कौन सा घोष वर्ण नहीं है? तो आप बताइए जल्दी से मुझे कौन सा घोष वर्ण नहीं है। तो आप कहोगे सर कौन सा घोष वर्ण नहीं है, तो क्यों नहीं है? क्योंकि पहला और दूसरा अघोष होता है, तीसरा चौथा पांचवा घोष या सघोष होता है। तो त क्या है, पहला वर्ण है, इसका मतलब ये हमारा घोष नहीं है, ये अघोष है। चौसठ चौसठ नंबर क्वेश्चन है, किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है? किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है? स्वर के बाद के आने वाली नासिक्य ध्वनियां, स्वतंत्र रूप से उच्चरित ध्वनियां, स्वर के साथ आने वाली ध्वनियां या व्यंजन के बाद में आने वाली ध्वनियां। देखिए अभी ये क्वेश्चन मैंने इसके कुछ देर पहले यही क्वेश्चन मैंने कराया था। तो स्वर के बाद आने वाली नासिक जो ध्वनियां हैं वही हमारा क्या बनेगा, सही ऑप्शन होगा। ठीक है, पैंसठ नंबर क्वेश्चन का ए। देखिए जो बच्चे जैसे इसमें हैं, अगर वो बच्चे इसमें नए हैं, आप हमारी एक बार नोट्स पढ़ लीजिए, तो आपको शायद इसमें हिंदी के वर्ण और वर्णमाला जो जो एक एक टॉपिक पे मैंने आपको नोट्स प्रोवाइड किए हैं, उन एक एक वर्णों पर जो हमारी नोट्स हैं अगर आप पढ़ लेते हैं तो मेरी गारंटी है कि आपको कोई भी प्रश्न परेशान नहीं करेगा। यदि आपके पास नोट्स नहीं है तो संस्था के खुलने के बाद आप हमारे संस्थान पे आकर के नोट्स प्राप्त कर सकते हैं, आपको नोट्स वहां पर प्रोवाइड कर दी जाएगी। और अधिक जानकारी के लिए आप मेरे नंबर तिहत्तर अड़तालीस पचास पचास चालीस पर फोन कर सकते हैं और अधिक जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, यदि आपकी कोई समस्या है तो भी आप मुझे इस नंबर पर भेजें, मैं आपकी समस्या का समाधान करने की पूर्ण कोशिश करूंगा जितनी मेरी क्षमता है। ठीक है, जो मेरी क्षमता से बाहर होगा मैं उसे आपको तुरंत स्पष्ट कर दूंगा कि भाई मैं ये चीज नहीं जानता या नहीं बता पाऊंगा, कोशिश करूंगा कि मिल जाए तो आपको जरूर बताऊंगा। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर 67, निम्नलिखित में से दंत दंतव्य वर्ण हैं, दंतव्य वर्ण कौन कौन से हैं? तो आप जल्दी से बताइए दंत वर्ण में कौन कौन से आते हैं, आप लोग जानते हैं। कंठ तालव्य मूर्धन्य दंतोष्ठ ध्वनि प्रवाहे। दंत, दंत मतलब क्या? त वर्ग। दंत मतलब अगर आपसे कहूं तो आप कहेंगे, नाम हमको बताएंगे। दंत वर्ण में अगर मैं नाम आपसे कहूं तो आप लोग मुझे तुरंत बताएंगे कौन वाला, त वर्ग बताएंगे। कौन सा बताएंगे? त वर्ग। तो आपका सही होगा त वर्ग, ठीक है। तो त आपका हो जाएगा दंतव्य। अगला लिखा गया है 68 नंबर क्वेश्चन। मजा आ रहा है ना आप सबको, अच्छा लग रहा है कि नहीं? अगर आप सबको Practice Set करने में अच्छा लग रहा है, ऊर्जा बनी हुई है, आलस्य नहीं आ रहा है, तो एक बार सब लोग बजरंगबली महाराज का नाम लेकर के सब लोग थम्स अप दे दीजिए हमको। एक बार सब लोग थम्स अप कर दीजिए तो मैं जान जाऊं कि आप सबको मैं बढ़िया सिखा रहा हूं या आप लोग एकदम बढ़िया मेरे साथ जुड़े हुए हैं पूरे मन से। सब लोग थम्स अप दीजिए, जितने लोग भी हैं सब लोग थम्स अप कीजिए, तब मैं समझ पाऊंगा कि मैं आपको अच्छा करा रहा हूं। जब कहने पर भी आप नहीं करते हैं तो ऐसा लगता है कि मैं फालतू में आपको कह दिया, ठीक है। तो आप लोग मुझे जल्दी से बताएं, सब लोग थम्स अप करिए। <clears throat> चलिए जल्दी जल्दी करिए भाई। हम्म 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 चलिए 68 नंबर क्वेश्चन का आंसर दीजिए। घ का उच्चारण स्थान कौन सा है? शुरू में ही आपको बता दिया, कंठ तालव्य मूर्धन्य दंतोष्ठ ध्वनि प्रवाहे, तो कंठ से क वर्ग आएगा, क वर्ग आएगा तो उसे घ आएगा, क वर्ग में घ भी आएगा, और घ आएगा क ख ग घ, तो किससे बोला जाएगा? कंठ से। किससे बोला जाएगा? कंठ से। 68 का हो गया क्या भाई? आगे 69 नंबर क्वेश्चन, 69 नंबर क्वेश्चन में देखिए बहुत बेहतरीन क्वेश्चन दिया गया है। हिंदी शब्दकोश के अनुसार संतान सकल सचल सक्षम शब्दों का सही क्रम क्या होगा? अब देखिए जब आप मेरी लेक्चर क्लास में पढ़ रहे होते हैं तो हम इसको एक डिटेल में इसको पूरा आपको डिस्क्राइब करते हैं, लेकिन यहाँ पर समय कम है तो आप ऐसे देखिए कि पहले क्या आता है, नासिक ध्वनि आती है या पहले सीधी सीधी ध्वनि आती है। तो आप कहोगे सर पहले तो हमको यहाँ पर स है, अंक की मात्रा के साथ लेना पड़ेगा, तो हम इसको पहले सबसे पहले अंक की मात्रा वाली बिंदियों वाली लेंगे। तो बिंदियों वाली लेंगे तो पहले तो ये कट गया और दूसरा ये कट गया। अब क्या आया, या तो ये होगा या तो बी होगा। अब मिलाइए, संतान आया सही है, सकल आया सही है, सचल आया, सक्षम आया। अब आप बताओ क के बाद कौन सी ध्वनि आती है? क के बाद क्या आती है? कल ही बताया था, क्ष आती है। क के बाद क्ष आती है, और यहां पे देखो क के बाद क्या आई है? च आई है। तो ये ए वाला भी हमारा खत्म हो गया। विकल्प कौन सा सही हुआ? डी वाला। 69 का कौन सा सही हुआ सरकार? डी वाला। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 70, क्वेश्चन नंबर 70 क्या कहा है? क्वेश्चन नंबर 70 में क्या कह रहा है जरा देखिए। क्वेश्चन नंबर 70 में क्या कह रहा है? निम्न में से महाप्राण वर्ण है। महाप्राण अब आप जानते हैं दूसरा चौथा महाप्राण है। तो देखिए क तो गया, च गया, थ यहां पे आपको मिल रहा है थ, अब व तो है नहीं, व तो है नहीं, तो यहां पे व भी अल्प प्राण है, याद रखिएगा। तो सत्तर का जो ए वाला विकल्प है वो आपका कौन सा है? थ, और यही क्या हो गया आपका विकल्प सही हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, आप अपने बस कॉन्सेप्ट को याद रखिए हमेशा। कॉन्सेप्ट अगर आपका तैयार है तो आपको कोई भी प्रश्न परेशान नहीं करेगा, ये मेरी गारंटी है। माता रानी आपके हमेशा साथ रहेंगे, माई कल्याण करेंगे, ठीक है। चलिए इकहत्तर नंबर क्वेश्चन में लिखा गया हिंदी शब्दकोश में अंग व अह किस वर्ण के साथ आता है? अंग व अह किस वर्ण के साथ आता है? तो अंग व अह वो अ के साथ आएगा। अंग व अह किसके साथ आएगा? अ के साथ आएगा। तो विकल्प आपका क्या सही होगा? ए बी वाला विकल्प आपका सही हो जाएगा। आगे क्वेश्चन नंबर बहत्तर, क्वेश्चन नंबर बहत्तर में लिखा गया है छ वर्ण किसके योग से बना है? पिछली क्लास में बताया था कि चार संयुक्त व्यंजन होते हैं, चारों संयुक्त व्यंजन किसके किसके संयोग से बनते हैं वो मैंने आपको बताया था। उसमें से भी श्र एक ऐसा संयुक्त व्यंजन था जिसे आधुनिक हिंदी में हम लोग आधुनिक हिंदी वर्णमाला में नहीं गणना करते हैं, स्थान नहीं दिया गया है। तो यहां पर आपका कौन सा वर्ण सही होगा? छ वर्ण किसके संयोग से बनता है? तो क और श के संयोग से बनता है। याद रखिए कभी कभी परीक्षा में ये ऐसे भी दे देता है, एक विकल्प में ऐसे भी दे देगा क धन श, न तो इसमें हलंत रहेगा न तो इसमें हलंत रहेगा। तो याद रखिए ये कभी भी सही नहीं हो सकता, जब तक हलंत नहीं रहेगा तब तक ये सही नहीं हो सकता। तो क और श से संयोग से मिलकर बना है, विकल्प सही होगा कौन सा? ए वाला। बहुत काफी बच्चे ऐसे हैं जो कितना बेहतरीन आंसर कर रहे हैं, मैं बहुत खुश हूं आप सबसे। <clears throat> चलिए क्वेश्चन नंबर तिहत्तर लिखा गया है, सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थ्री में लिखा गया है निम्न में से कौन सा शब्द अमात्रिक है? कौन सा शब्द अमात्रिक है? अमात्रिक मतलब जिसमें मात्रा ही ना हो, अमात्रिक मतलब जिसमें मात्रा ही ना हो। देखो यहां पर अगर देखोगे तो मात्रा आपको मिल रही है आ की, आ की, आ की, अमिताभ में मात्रा मिल रही है, यहां पे देखिए चहकाना में मात्रा मिल रही है, लेकिन कलरव में कोई भी मात्रा नहीं मिल रही है। तो विकल्प सही होगा आपका सी वाला। तिहत्तर का विकल्प कौन सा सही हो गया? सी वाला। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन में चलिए, चौहत्तर नंबर क्वेश्चन में लिखा गया अयोगवाह कहा जाता है, अयोगवाह कहा जाता है विसर्ग को, महाप्राण को, संयुक्त व्यंजन को, अल्प प्राण को, जिसे कहा जाता है जल्दी से बताइए। तो अयोगवाह मेरे भैया विसर्ग को कहा जाता है। अह वाली जो ध्वनियां होती हैं उन्हें हम लोग अयोगवाह कहते हैं। क्या कहते हैं? अयोगवाह कहते हैं, ठीक। Question number seventy five, question number पचहत्तर में क्या लिखा गया है जरा आप लोग देखें। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर में क्या लिखा गया है ध्यान से समझें और आप हमें सही विकल्प बताएं।
बरसात के दिन आए। जल्दी बताइए भैया। यार हफ्ता में एक दिन सैलून वगैरह खोल देना चाहिए, नहीं तो मान लीजिए कुछ पुरुष लोग हैं जो नाई को बुला करके दाढ़ी वाढ़ी बनवा लेते हैं, लेकिन महिलाओं की क्या गति होगी, भूतनी निकलेंगी सब क्षण के मर जाएंगे, कोरोना से कम वैसे ज्यादा मरेंगे। सही कह रहा हूं ना भाई? चलिए भाई, कोई लड़कियां दिल पर ना लें, केवल फेफड़े पे लें, सांस लेते वक्त बाहर निकल जाएगा, ठीक है। दिल पर लेंगे तकलीफ होगी, दिल पर न लिया करो, मेरी कोई भी बात दिल पर न लिया करो, केवल पढ़ाई वाली बात एकदम दिल पर लिया करो, ठीक है। चलिए पचहत्तर में लिखा गया है ट वर्ग में किस प्रकार के व्यंजन हैं। ट वर्ग में किस प्रकार के व्यंजन हैं, तो आप लोग जानते हैं ट वर्ग में किस प्रकार का व्यंजन है। कंठ का क, तालव्य का च, <clears throat> मूर्धा का ट ठ ड ढ ण। तो क्या सही होगा? सी वाला, मूर्धा। पचहत्तर का क्या सही हुआ? सी वाला। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, प्रयत्न के आधार पर ल किस प्रकार की ध्वनि है? प्रयत्न के आधार पर ल किस प्रकार की ध्वनि है? जल्दी से बता दीजिए, मजा आ जाएगा। प्रयत्न के आधार पर ल किस प्रकार की ध्वनि है, तो आप क्या बताएंगे? क्षेत्र का जल्दी बताइए सरकार, क्षेत्र का ए बताएंगे, पार्श्विक ध्वनि, ठीक है। ल को लुंठित कहा जाता है, र को लुंठित कहा जाता है। हिंदी वर्णमाला में अंग और अह क्या कहा जाता है? अभी कुछ देर पहले बताता, अंग और अह क्या कहा जाएगा? अयोगवाह। क्या कहा जाएगा भैया? अयोगवाह कहा जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, क्वेश्चन नंबर अठहत्तर क्या है जल्दी से बताइए। निम्नलिखित व्यंजनों में से कौन सा संयुक्त व्यंजन नहीं है? तो आप जानते हैं कौन सा संयुक्त व्यंजन नहीं है, देख लीजिए जल्दी से। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन में कौन सा संयुक्त व्यंजन नहीं है? <clears throat> श है, हाँ है, त्र है, हाँ है, श्र है, हाँ। अरे ये कहां से आ गया, ये कहां से आ गया? ये तो संयुक्त व्यंजन नहीं है ना, तो विकल्प आपका सही होगा बी वाला। उन्यासी नंबर क्वेश्चन में आइए, ठीक है। निम्न में से कौन सा व्यंजन स्पर्श संघर्षी है? अब आप सब जानते हैं, बताने की कोई जरूरत नहीं है। आप सब ज को नहीं कहेंगे, र को नहीं कहेंगे, ह को नहीं कहेंगे, तो श स स ही क्या होता है? ऊष्म होता है, और इसी को ऊष्म संघर्षी भी कहा जाता है। सही है कि नहीं? ठीक है।
लेकिन उसमें संघर्षी नहीं पूछा है, इसमें पूछा है आपका स्पर्श संघर्षी। स्पर्श संघर्षी कहने का मतलब पहली बात वो स्पर्श व्यंजन हो, तो पहली बात अगर वो स्पर्श व्यंजन होगा मेरे सरकार, तो क्या ये श स्पर्श व्यंजन है क्या? नहीं है। र नहीं है, ह नहीं है, सही विकल्प होगा आपका ज। ओहो गलती हो गई थी उधर, तो अभी तो गलत हो जाता। तो सही विकल्प क्या होगा? ज। स्पर्श संघर्षी क्या है? ज है। <clears throat> अस्सी, क्वेश्चन नंबर अस्सी, क्वेश्चन नंबर अस्सी को देखिए, जल्दी से टिप दो बच्चों। कह रहे हैं हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी है? बोलिए जल्दी से, जल्दी से बता दीजिए हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी है। खुले आम आप लगाइए थर्टी थ्री, क्या है? Thirty three. आगे 81 नंबर क्वेश्चन, 81 नंबर क्वेश्चन में लिखा गया हिंदी शब्दकोश में छ का क्रम किस वर्ण के बाद आएगा? अब भैया जो छ है, छत, छतरी वाला, छतरी मतलब बाबू साहेब वाला ना, शिवम भाई, शिवम ठाकुर जी, बाबू साहेब वाला जो छ है वो किसके बाद आएगा? बाबू साहेब वाला छ जो है भैया वो क के बाद आता है। किसके बाद आता है? क। क्यों आता है? क्योंकि ये छ बनता कैसे? क और श के मिलने से बनता है, तो इसके बाद यही वाला तो आएगा। तो आप कहोगे हाँ सर सही बात है, तो विकल्प सही हो गया क, ए वाला। ठीक है, आगे बढ़ जाओ, हम्म, बढ़ते चलो। चलिए भाई आंसर प्लीज 82, क्वेश्चन नंबर 82 का आंसर। ए के उच्चारण स्थान का नाम बताइए। ए का उच्चारण स्थान जो लड़का बता देगा उसे मैं कुछ भी नहीं दूंगा। दो एक और फ्री में एक चीज बता दूंगा। यूपी ट्रिपल एस सी वीडियो का एग्जाम हुआ था 2015 में, उसमें यह क्वेश्चन पूछा है, एकदम तगड़ा क्वेश्चन है बेटा। <clears throat> ये दो ही वर्ण ऐसे हैं जो यहां से बोले जाते हैं। अब यहां तक बता दे रहा हूं, बोल दीजिए। अरे बोल बेटा, बोल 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 बोल। तो भैया न तो दंत होगा, न तो तालव्य होगा, न तो कंठस्थ होगा। कंठस्थ के लिए हमने पहले बता दिया ओ औ बुक हो गया है, ओ और ओ और औ की बुकिंग हो गई है, ओ और औ की बुकिंग हो गई है। यही कंठ और तालव्य विकल्प आपका सही होगा। ए और ऐ दो ऐसे वर्ण हैं, क्या है? ए और ऐ, ए ऐ, ये दो ऐसे हैं जो कंठ और तालु की सहायता से बोले जाते हैं। कंठ और तालु की सहायता से बोले जाने वाले केवल दो वर्ण हैं, ए और ऐ। ठीक है, चलो भैया ए ऐ ओ औ ये संयुक्त स्वर भी हैं, याद रखिएगा। एक प्रश्न और, ए ऐ ओ औ, ठीक, इन्हें संयुक्त स्वर कहा जाता है, संयुक्त स्वर कहा जाता है। और छत्रंग स्वर वाले को संयुक्त व्यंजन कहा जाता है। पूछा जा सकता है, इसे भी आप एकदम अपने दिल में रखो, ठीक है। आगे 83 बोलिए, आंसर करिए। 83 का निम्नलिखित में से कौन वर्ण अंतस्थ नहीं है? अंतस्थ के बारे में आपको सभी चीजें बता दिया हूं, जल्दी जल्दी बताइए। अंतस्थ नहीं है, जल्दी जल्दी बताइए भाई, जल्दी जल्दी बताइए। <clears throat> मजा आ रहा है कि नहीं भाई? ऊर्जा बनी है ना, एनर्जी मिल रही है ना, कि सुस्त पड़े हुए हो? सुस्त ना पड़े रहो एकदम, सब लोग ऊर्जावान रहो। अगर कुछ सीखना है तो कुछ करना पड़ेगा, ठीक है। दोपहर में इतनी मस्ती करते हो आप सब, एकदम बढ़िया टाइम पे चालू किया हूं ताकि आप लोग दोपहरिया में इसे देखिए और तुरंत नींद आ जाएगी। हिंदी एकदम दिव्य विषय है और उसके बाद नींद आएगी, चांप के सोना एकदम नौ बजे रात तक, उठो खाना खाओ फिर सो जाओ सुबह तक, और उसके बाद दोपहर में फिर देखो, है ना। रात में बस आठ बजे वाली लेक्चर जरूर देख लिया करो इंग्लिश वाली, ताकि तुम्हारा कुछ विकास होता रहे। अच्छे अच्छे पोएम लेके आ रहा हूं। देखो अभी पिछले वाले लेक्चर में आपको कौन सी पोएम कराया था? कैरेक्टर ऑफ हैप्पी लाइफ, अच्छा जीवन जीना है तो कैसा कैरेक्टर होना चाहिए, ठीक है। और अगली वाली लेक्चर लेके आ रहा हूं आपको ट्रू ब्यूटी, वास्तव, वास्तव में कौन सी सुंदरता है। आप देखोगे मेरा स्टेटस लगा हुआ है, आप मेरे स्टेटस पे देख सकते हो। ट्रू ब्यूटी का पोस्ट थंबनेल लॉन्च हो गया है, उसको भी बहुत ही बेहतरीन चीज है, सभी लोग सुनिएगा, सभी लोग पढ़िएगा, ठीक है। तब आपको समझ में आएगी कि जो सुंदरता हम लोग लोगों को दिखाते हैं या लोग हमको देख करके जो हमसे प्रेम करते हैं, वाकई में वो कोई सुंदरता नहीं है। तो क्या सुंदरता है उसके लिए आप हमारे लेक्चर को जरूर देखें, ठीक। तो 83 नंबर क्वेश्चन में अंतस्थ व्यंजन नहीं है, तो आप जानते हो य, र, ल, व, ये अंतस्थ है। अब अगर ये य र ल व अंतस्थ है तो देखो ये है, ये अंतस्थ है, ये खत्म, र खत्म, व खत्म, ये क्या है? हो। तो हो हमारा क्या हो जाएगा? 83 का बी वाला क्वेश्चन क्या हो जाएगा आपका? बिल्कुल सही हो जाएगा। ये यूपी पीसीएस की परीक्षा 2016 में पूछा गया था सरकार, नहीं तो मिला लेना। 84 क्वेश्चन नंबर 84 में देखिए क्या लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर 84 <clears throat> कह रहा है अघोष वर्ण कौन सा है? अघोष वर्ण कौन सा है? 84 में अघोष वर्ण कौन सा है? तो स अघोष है, स आपका अघोष है। 85 नंबर क्वेश्चन में जल्दी जल्दी चलिए भाई, 85 जल्दी जल्दी आंसर करोगे तो मजा आएगा, नहीं तो मैं भागूंगा। 85, 85 में देखिए क्या सही होगा। 85 में लिखा गया हिंदी की तालव्य ध्वनियाँ हैं, हिंदी की तालव्य ध्वनियाँ हैं, तो कंठ तालव्य मूर्धन्य च छ ज च छ ज ज ञ होता है। 85 का ए, 85 का ए आपका क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है। अगला लिखा गया क्वेश्चन नंबर 86, 86 अगला वाला जो हमारे हिंदी का, आज आपको ये वर्ण वर्णमाला करा दूंगा, बाद में कुछ दिन बाद फिर से आपको देखूंगा कि आपको याद है या भूल गए, तो मैं एक वर्ण वर्णमाला पे और क्वेश्चन बनाऊंगा सौ दो सौ क्वेश्चन का। अब अगली जो होगा आप लोग इसे एक बार देख लीजिए, दूसरी बार, तीसरी बार खूब देखो, और जितनी बार देखोगे उतना अच्छा लगेगा आप सबको, ठीक है। दूसरा क्या बोला मैं कि अगला वाला जो होगा वो विलोम शब्द पर बना सकता हूं, समानार्थी पे बना सकता हूं, या किसी और टॉपिक पे मैं बनाऊंगा। आप सब आराम से एकदम एक्टिव रहा करो, ठीक है। हिंदी सीख गए तो तुम्हारा समझ लो कि आधा परीक्षा, जो भी परीक्षा आप देने वाले हो, बड़ी से बड़ी परीक्षा में आपके लिए सहायक होगा, और नहीं भी सहायक हुआ तो कम से कम आपके जीवन में ये आपका साथी तो रहेगा। कल आपके जीवन में ये साथी तो रहेगा कि आपको हिंदी आती है, नहीं तो लोग कहेंगे कि हिंदी हिंदुस्तान में रहते हो, हिंदी यहाँ की भाषा है और आपको हिंदी भी नहीं आती, इंग्लिश भी नहीं आती ढंग से, तो फिर परेशानी हो गई। तो इसलिए आप लोग इसे अच्छे से देखते रहो। लिखा गया कौन सी ध्वनि अल्प प्राण है, जल्दी से बता दिए कौन सी ध्वनि अल्प प्राण है। तो मैंने कहा था पहला, तीसरा, पांचवा अल्प प्राण है, तो यहां पर देखिए त जो है वो पहला है, ठीक। तो आपका विकल्प क्या सही होगा, त, ठीक है जी। चलो भाई आगे सत्तासी, सत्तासी हिंदी की स्पर्श, घोष, महाप्राण, दंत ध्वनि कौन है? तो पहले दंत खोजो तुम, पहले दंत खोजो, आधा तो मैटर वैसे ही खत्म हो जाएगा। तो दंत खोजोगे तो कौन कौन सा मिलेगा जल्दी से हमको बताओ। दंत खोजोगे तो एक आपको द मिलेगा, मतलब ये कट गया और ये कट गया, एक था बचा और एक बचा ये। अब आप खोजो जरा, दंत खोज लिया, अब महाप्राण खोजो। महाप्राण क्या होगा, पहला वाला कि दूसरा वाला? आप कहोगे दूसरा वाला, और फिर चौथा वाला। तो दूसरा देखो थ है कि द है, आप कहोगे सर थ है, तो ये भी काट दो, विकल्प कौन सा सही हो गया, थ। यार एकदम सरल है हिंदी, तो बहुत सरल है, बस आपको आनी चाहिए, आप उसे थोड़ा सा पढ़ो। और ये आपको बता दो यूपीपीसीएस, जीआईसी, पीजीटी के एग्जामिनेशन में पूछा गया है 2009 में। 88 नंबर क्वेश्चन में आइए, 88 नंबर क्वेश्चन में आइए, 88 नंबर क्वेश्चन में आइए। लिखा गया है हिंदी की स्पर्श, घोष, महाप्राण, ओष्ठ ध्वनि कौन है? वाह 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 वाह, कितनी बढ़िया बात कह रहा है। 88 वाला क्वेश्चन जरा देख लीजिए, वही पहले वाले क्वेश्चन को फिर से रिपीट कर दिया गया, और पहले वाले क्वेश्चन को फिर से रिपीट कर दिया गया, तो अब तो आप खुद ही जान जाओगे, है कि नहीं बोलिए। लेकिन जैसे ही जान जाओगे वैसे ही गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वहां पर पूछा था दंत और यहां पे पूछ रहा है ओष्ठ, और ओष्ठ पूछेगा तो आप लोग प फ ब भ में आओगे, तो ये कट गया, ये कट गया, ये कट गया, कुछ जानने की जरूरत ही नहीं पड़ी, ये तो खुलेआम निकल के आ गया भ। ठीक, अब चलिए भैया अगले क्वेश्चन की तरफ, 89। अरे जब से दिल दिया है तुमको चैन ना आया रे, रब्बा मेरे रब्बा रब्बा क्यों चलो भाई 89 नंबर क्वेश्चन कौन बता रहा है, जल्दी से बताओ भाई, जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी। चलो 89 नंबर क्वेश्चन में निम्न में से कौन सा स्वर संवृत है? संवृत, संवृत स्वर बताइए जल्दी से। संवृत, देखिए संवृत होता है, विवृत होता है, होता है कि नहीं, जानते हो ना? बोलिए भाई, बताया भी हूं, जल्दी से बताओ कौन सा होगा। अरे यार कैसे लड़के हो तुम लोग, समृद्ध विवृत वाले में फंस गए क्या यार? अरे चार प्रकार के होते हैं, समृद्ध स्वर होते हैं, अर्ध समृद्ध होते हैं, विवृत होता है, अर्ध विवृत होता है, बताया था कि नहीं? तो समृद्ध स्वर होता है ई, सॉरी समृद्ध स्वर होता है बड़ी ई बड़ा उ, अर्ध समृद्ध होगा छोटी ई छोटा उ, विवृत होगा आ ऐ औ, और अर्ध विवृत होगा ए अ ओ अ। होता है कि नहीं? अब तो बता दो ऑप्शन कौन सा सही होगा, बोलिए भैया। अब ऑप्शन सही होगा सी वाला। 89 का क्या सही होगा? सी वाला। अब चलो 90, 90 नंबर क्वेश्चन में आने दो भैया। 90 नंबर क्वेश्चन में क्या दिया गया है जल्दी बताओ। 90 नंबर क्वेश्चन में क्या सही होगा, कौन लड़का बता रहा है? जल्दी जल्दी करो, मैं थोड़ा सा वेट करता हूं आपका। चलो भाई चलिए मैं ही बता देता हूं। 90 की हिंदी की मूर्धन्य ध्वनि एकदम सरल है, कंठ तालव्य मूर्धा टॉ पे होगा। किस पे होगा? टॉ पे होगा। 90 का क्या सही हुआ आपका? बी वाला। 91 ब ध्वनि, ब प फ ब भ म, किससे बोलोगे आप? ओष्ठ से। किससे बोलोगे? ओष्ठ से। 91 का क्या सही हुआ भैया? बी वाला। ठीक है। 92, 92 जल्दी बताओ। 92 में सबको आना चाहिए। दंत ध्वनि, जल्दी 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 बताओ, सब लोग आओ, बताओ भाई। सुस्त होते चले जा रहे हो यार, कुछ लोग छोड़ के भाग जाते हैं, मजा नहीं आता, छोड़ के भागा ना करो। तो दंत है तथा दधा न, तो 93, 93 को बताओ, निम्नलिखित में से स्वर संवृत है। अभी आपको बताया संवृत वाले में क्या क्या आएगा, जल्दी बताइए संवृत वाले में क्या आएगा? ई और उ, छोटा ई छोटी उ, तो आएगा आपका सी वाला। 94 का, 94 देखो, निम्नलिखित ध्वनियों में से कौन सी दंतोष्ठ है? अभी बताया था दंतोष्ठ केवल कौन कौन है, आप बता सकते हो, जल्दी से बताइए। चौरानवे, बताइए। तो ये होगा आपका व, क्या होगा? व। आगे आइए 95, 95 क्वेश्चन क्या कर रहा है, निम्नलिखित वर्णों में से कौन सा मूर्धन्य ध्वनियों का है? तो बताइए प फ ब भ म च छ ज ज ञ कौन सा है? कंठ, तालव्य, मूर्धन्य, ट ठ ड ड ण। पंचानवे का क्या सही होगा? बी। छियानवे चलिए, छियानवे चलिए भैया, जल्दी जल्दी बढ़िए तभी मजा आएगा, जल्दी जल्दी चलिए तभी मजा आएगा। चालीस पैंतालीस मिनट की क्लास हो गई है, जल्दी जल्दी चलिए ताकि ये पूरा हो जाए। एक सौ बारह पंद्रह क्वेश्चन जो भी मैं कराऊं वो पूरा हो जाए आज। छियानवे क्वेश्चन नंबर छियानवे में लिखा श ध्वनि का उच्चारण स्थान है, सब बच्चे जानते हैं, तालव्य, तालव्य, ठीक है। 97 क्वेश्चन नंबर 97, निम्न में से कौन सा व्यंजन पार्श्विक है? कौन सा पार्श्विक व्यंजन है जल्दी से बता दीजिए। सत्तानवे नंबर क्वेश्चन में कौन सा पार्श्विक व्यंजन है? तो पार्श्विक व्यंजन कौन सा है जल्दी से बताइए, कोई बच्चा बताए भाई। पार्श्विक व्यंजन है ल, ठीक है। <clears throat> आगे चलते हैं 98 क्वेश्चन नंबर 98 देखिए क्या कर रहा है, निम्नलिखित में से कौन एक संयुक्त व्यंजन नहीं है? कौन सा संयुक्त व्यंजन नहीं है? अभी ये क्वेश्चन आया था, श संयुक्त व्यंजन नहीं है, विकल्प नंबर बी सही होगा। 99 क्वेश्चन नंबर 99, य र ल व किस वर्ग के अंतर्गत आता है? आप सब बताएं जल्दी से, य र ल व किस वर्ग के अंतर्गत आता है? 99 number question UP BEd examination 2013 में पूछा गया भाई साहब, तो अंतस्थ व्यंजन है। अंतस्थ जो लोग बच्चे बीएड वीएड का एंट्रेंस वगैरह देना चाहते हैं, पीसीएस परीक्षा पीसीएस का फॉर्म आ गया है, जो बच्चे देना चाहते हैं बहुत बड़ा फायदा करेगा आपके लिए ये सब, ठीक है। पूरी हिंदी की सीरीज देखें आप सब। चलिए 100 नंबर क्वेश्चन में लिखा गया निम्नलिखित में से अर्धस्वर कौन सा है? आपको बताया था दो ही अर्धस्वर हैं, उसमें से एक इसमें लिखा हुआ है, जल्दी से बता दीजिए। तो आपका अर्धस्वर है यह वाला, कौन है? यह वाला, ठीक है। 100 क्वेश्चन हो गया, बोलो भारत माता की जय। ये यूजीसी नेट जेआरएफ का एग्जाम पूछा गया था 2009 में, ठीक। क्वेश्चन नंबर 100 के बाद 101, निम्न में से कौन संयुक्त व्यंजन नहीं है? जल्दी से बता दीजिए कौन संयुक्त व्यंजन नहीं है। क्ष है, ज्ञ है, त्र है, फ नहीं है, फ नहीं है। 101 नंबर क्वेश्चन, ये यूपी ट्रिपल एस सी सम्मिलित सहायक लेखाकार की जो परीक्षा होती है उसमें पूछा गया था लेखा परीक्षक वाले में, ठीक है, 2016 में। 102 number question, question number 102, निम्न में से कौन सा व्यंजक पार्श्विक है? अब ये सब मैं नहीं बताऊंगा, आपको अभी बता चुका हूं, जल्दी से बताओ पार्श्विक व्यंजन कौन सा है। 102 नंबर क्वेश्चन में बता दीजिए जल्दी से। य र ल व, तो ल है यहां पर, क्या है? ल है, ठीक। क्वेश्चन नंबर 103, बाबूजी क्वेश्चन नंबर 103 पे जल्दी से हमला कर दीजिए आप सब शिकारियों। भाषा विज्ञान की दृष्टि से ऊ किस प्रकार स्वर है, किस प्रकार का स्वर है, ऊ किस प्रकार का स्वर है, बोलिए। अग्रस्वर, पश्च स्वर, पश्च विवृत, अग्र विवृत, कैसा स्वर है, जल्दी से बताइए। 103 नंबर क्वेश्चन, जो बच्चा जल्दी से बताएगा वो वीर होगा। ऊ बोलेंगे तो जीभ पीछे जाने लगेगी, तो क्या होगा, ये पश्च संयुक्त स्वर होगा, ठीक है, पश्च संयुक्त होगा। आगे चलिए भैया, क्वेश्चन नंबर 104, व का उच्चारण स्थान है। अभी आपको बताया था व का उच्चारण स्थान बड़ा ही यूनिक है, व का उच्चारण स्थान बड़ा ही यूनिक है, जल्दी से बता दो, जल्दी जल्दी। अगर देखता हूं कितने बच्चों को याद है, कितने बच्चों को याद है, जल्दी जल्दी बताएं। वेरी गुड, वेरी गुड भैया, वेरी गुड। तो है कौन सा, दंतोष्ठ, ठीक। 105 नंबर क्वेश्चन में आइए। 105 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कौन सी ध्वनि महाप्राण नहीं है, कौन सी ध्वनि महाप्राण नहीं है। अब आप सब बताइए, इस प्रश्न को आप स्वयं बताइए कौन सा है, जल्दी बताइए। जो महाप्राण होगी वो अल्प प्राण नहीं होगी, जो अल्प प्राण है वो महाप्राण नहीं होगी। तो अल्प प्राण वाली पता लगा दो, तुरंत हो जाए। अल्प प्राण पता लगाओगे 135, 135, पहला देखो एक में कौन आ रहा है, तो आप कहोगे खुलेआम ज, ज कहोगे, ज सही है आपका। जल्दी जल्दी बताओगे यार तभी तो मजा आएगा, नहीं तो हम बंद कर दें, जाओ तब फिर ना कराएं, जान दो भाई हम बंद कर दें। चलो आज की वीडियो तब यहीं तक रखेंगे। आप लोग मजे से उसमें कुछ न कुछ बोलते रहो, जहां भी हो वहां से कुछ न कुछ बोलो, और बोलोगे कैसे, मुझे कैसे सुनाई देगा जब कमेंट करोगे। और कमेंट नहीं करो रहे हो आप, सब बैठे हो सुस्त मार के, पांच छह लड़के कर रहे हैं रेगुलर, तो सब लोग करो एकदम। चलो बताओ 106 वाला किस वर्ग का उच्चारण स्थान कंठ और तालु है? कंठ और तालु, जल्दी बताइए। हम आपको एक चीज हिंट दे देते हैं कि दो ऐसे वर्ण हैं, केवल दो ऐसे वर्ण हैं जिनका कंठ और तालु है, बाकी कोई है नहीं। तो कोई नहीं है टक्कर में, जल्दी आओ, जल्दी बताओ। वाह शाबाश, शाबाश वीरों, शाबाश, वाह। तो इसमें सही होगा आपका कौन वाला? ए वाला। ए और ए ऐसे हैं जो कंठ और तालु से बोले जाते हैं, ठीक। 107, 107 नंबर क्वेश्चन में देखो क्या कह रहा है, जल्दी से बताइए। 107 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है निम्न में से कौन सा व्यंजन स्पर्शी, आ, कौन सा व्यंजन संघर्षी है, कौन सा संघर्षी व्यंजन है, जल्दी से बता दीजिए हमको। 107 नंबर क्वेश्चन में कौन सा संघर्षी है, तो आप कहोगे ह वाला। कौन कहोगे? ह वाला। 108 नंबर क्वेश्चन, 108 नंबर क्वेश्चन देखिए पूरी चीजें इसके डिटेल में नहीं बता सकता कि कौन सा ये है सब, क्योंकि लेक्चर क्लास चल रही है, इस पे स्क्रीन पर मैं पूरी चीजें लिख नहीं सकता। तो मैं इसकी जब वीडियोज, इसकी ऑनलाइन क्लासेस चलने लगेंगी सामान्य हिंदी की, तब आपको उसमें पूरी चीज आपको बताऊंगा, एक एक छोटी छोटी बात उसमें से निकाल के बताऊंगा, ठीक है। लेकिन अभी आप लोग Practice Set कर रहे हैं तो जितनी Practice Set में बताते चल रहा हूं उतना आप ध्यान से सुनते चलो, समझते चलो। बाद में जब क्लास कराऊंगा इसकी तो आपको वो सब भी चीजें बता दूंगा, ठीक है।
108 नंबर क्वेश्चन में लिखा गया है, निम्न में से कौन सा व्यंजन स्पर्श संघर्षी है? निम्न में से कौन सा व्यंजन स्पर्श संघर्षी है? ज, र, ह, व, कौन सा है जल्दी से बताइए। क्वेश्चन एक बार पहले भी आ चुका है, मैं इसके पहले भी ये क्वेश्चन करा चुका हूं, जल्दी से बताइए। तो ये है हमारा कौन सा? ज। ठीक, आगे क्वेश्चन नंबर 109, क्वेश्चन नंबर 109 देखिए, विसर्ग से बना शब्द कौन सा है? विसर्ग से बना शब्द कौन सा है? आप देखिए विसर्ग कहां पर आया हुआ है, तो आप कहोगे खुलेआम विसर्ग से बना शब्द कौन सा है? निःस्पृह। क्या शब्द है? निःस्पृह। 110 नंबर क्वेश्चन में आइए, 110 नंबर क्वेश्चन में देखिए क्या लिखा गया है, तालव्य व्यंजन है। तालव्य व्यंजन कौन सा है? कंठ तालव्य, च वर्ग वाला तालव्य व्यंजन है, तो आप खुलेआम तुरंत कह दो बी वाला सही है। ठीक है, 110 का कौन सा सही है? बी वाला सही है। <clears throat> आगे बढ़ो, 111 नंबर क्वेश्चन पे आओ। 111 नंबर क्वेश्चन, 111 नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है? कौन वर्ण घोष नहीं है? कौन वर्ण घोष नहीं है? जल्दी से बताइए। जो घोष नहीं होगा वो अघोष पक्का होगा, जो घोष नहीं होगा वो अघोष पक्का होगा। तो विकल्प कौन सही है? सी वाला। <clears throat> आगे देखो क्वेश्चन नंबर 112, आज की Practice Set का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 112, किस शब्द में री स्वर नहीं है? री स्वर किसमें नहीं? अभी एक प्रश्न ये वाला कराया था, क्री में है, द्री में है, क्री में है, यहां पर आज में नहीं है, तो विकल्प सही होगा डी। तो आज ये वर्ण और वर्णमाला की Practice Set थी जो मैंने पूरे क्वेश्चन आपको करा दिए, पूरे क्वेश्चन 112 क्वेश्चन आपको कराया हूं। अगले दिन जो Practice Set हमारी बना रहा हूं, अगले दिन जो Practice Set बनाऊंगा वो हो सकता है विलोम शब्द पे बनाऊं, बहुत जरूरी है। अब मैं थोड़े से लेक्चर्स को और बड़ा करूंगा, हो सकता है एक घंटे से ज्यादा का हो, तो आप लोग घबराइए मत, एक घंटे से ज्यादा भी पढ़ लेंगे, कोई नुकसान नहीं करेगा, क्योंकि इस समय गर्मी में बिल्कुल फ्री हम लोग बैठे हुए हैं। ठीक है, तो आप इसके बाद वाला जो Practice Set के लिए बिल्कुल तैयार रहिए। क्वेश्चन को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। देखता हूं कि आप सब पढ़ने के लिए कितने ज्यादा एक्साइटेड हो, क्योंकि आपका शेयर करना या जब हमको वॉच और ज्यादा मिलते हैं या जब हम देखते हैं कि बहुत ज्यादा बच्चे पढ़ रहे हैं तो मुझे भी अच्छा लगता है, मन करता है चलो और अच्छी अच्छी चीजें बनाने को, तो मैं और भी अच्छी चीजें आपके लिए बनाऊंगा। तो याद रखिए आपको शेयर जरूर करना है। क्या करना है? शेयर जरूर करना है मेरे भाई, शेयर करिए, लाइक खूब कीजिए। जितने बच्चे देखते हो यार सब लोग एक बार लाइक तो कर दिया करो मेरे भैया, लाइक नहीं करोगे यार हमको कैसे पता चलेगा मैंने अच्छा बताया कि नहीं बताया। ठीक है, तो मैं आशा करता हूं कि आप लोग शेयर भी करेंगे, लाइक भी करेंगे, और जो बच्चे नए हैं उन्हें सब्सक्राइब भी करेंगे, वो लोग सब्सक्राइब भी कर लें। तब मैं आपके लिए एक हिंदी की बैच चालू करने वाला हूं, बिल्कुल फ्री चालू करूंगा, उसका लिए मैं आपसे कोई पैसा वैसा नहीं लूंगा। ठीक, आप लोग बेहतरीन ढंग से सीख जाइए। चलिए भैया आज फिर यहीं तक रखते हैं आज की लेक्चर। तो अभी शाम को फिर मिलते हैं आपको इंग्लिश के साथ, बेहतरीन चीजें आप इंग्लिश की भी पढ़िए। तो चलिए फिर मिलते हैं आज शाम को, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर। लेकिन अभी गुड नाइट नहीं बोलूँगा, ठीक है। आपका दिन शुभ हो।